Well so good morning, good afternoon, good evening to all of you. कैसे हो दोस्तों आप सभी लोग? I hope आप बहुत अच्छे हो गए। तो चलिए हमारा GST chapter wise chart revision mission Sambhav में आपका स्वागत है। तो दोस्तों अभी हम स्टार्ट करेंगे रिवीजन। आज टॉपिक होगा टैक्स इनवॉइस, और टैक्स इनवॉइस ये चैप्टर में ओके जहाँ तक देखा जाए तो सारी प्रोविजंस हम अच्छे से रिवाइज करेंगे। ये कह दूं कि ये चैप्टर में इस बार अमेंडमेंट्स जो एक मेन अमेंडमेंट्स बस यही है कि जो आपका ई इनवॉइस का लिमिट है वो अब पाँच करोड़ कर दिया है। यानी सिंस 2017-18 अगर किसी भी प्रीसीडिंग फाइनेंशियल ईयर में आपने अगर यहाँ पे एग्रीगेट टर्नओवर फाइव करोड़ क्रॉस कर दिया होगा तो आपको करंट ईयर में ई इनवॉइस जो है कंपलसरी हो जाएगा। तो पहले जो था ओके डेढ़ साल पहले बीस करोड़ था, फिर दस करोड़ हुआ और अभी आपके एग्जाम को फाइव करोड़ अप्लीकेबल, बस इतनी सी ही अमेंडमेंट्स है। तो दोस्तों यहाँ पे चलिए तो हम यहाँ tax revision tax invoice revision start करेंगे। पहले तो ये बता दूं कि जो स्टूडेंट फर्स्ट टाइम ही अगर मिशन संभव का टैक्स इनवॉइस का रिवीजन देख रहे होगे तो यस मैं उन सभी को कहूँगा कि मिशन संभव की playlist as well as questionnaire की प्लेलिस्ट और आपके अमेंडमेंट की प्लेलिस्ट आपको डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगी। और मेरा फर्स्ट वीडियो जरूर देखिएगा जिसमें मैंने आपको बताया कि मिशन संभव इस रिवीजन सीरीज के लिए आपको किस तरह से सब्सक्राइब करना है और chart notes and other material. आपके लॉगिन में आपको ये चार्ट नोट्स और अदर मटेरियल प्रोवाइड कर दिया जाएगा, जो अपडेटेड चार्ट्स आपको उसमें दिए जाएंगे। तो चलिए दोस्तों यहाँ पे हाँ यहाँ हम टैक्स इनवॉइस के रिवीजन में जो यहाँ मेरी एग्जिस्टिंग रिकॉर्डिंग है तो एग्जिस्टिंग रिकॉर्डिंग में आपको जो है ओके यहाँ हम रिवीजन कंटिन्यू करेंगे, जिसमें मेजर दो ही चेंज है कि यहाँ ई इनवॉइस की जो लिमिट है पाँच करोड़ कर दी है और एचएसएन कोड एचएसएन कोड जो है सॉरी डायनामिक क्यूआर कोड का जो चार्ट रहेगा उसमें आपको पाँच करोड़ करना है, बाकी पूरा रिवीजन सेम रहेगा। तो चलिए दोस्तों स्टार्ट करते हैं हमारा chapter wise chart revision on tax invoice. Are you ready? Yes और नो? तो चलिए यहाँ पे ध्यान से सुनना, हर बात केयरफुली सुनना, और मैं आपको इतना गारंटी देता हूँ कि टैक्स इनवॉइस में अगर आपको नोट्स पढ़ने में दिक्कत जाती होगी, लेंदी लगती होगी, तो बस ये चार्ट अभी जो मैं पढ़ा रहा हूँ उसके हिसाब से अच्छे से वही रिदम में, वही सीक्वेंस में, वही क्रोनोलॉजिकल ऑर्डर में आप ये चार्ट पढ़ लेना, साथ साथ में इसका क्वेश्चन खत्म कर देना। ओके तो बस बॉस और क्या है। ओके now आ जाते हैं यहाँ पे इनवॉइस। तो इनवॉइस कैसे देना चाहिए? तो इनवॉइस नॉर्मल केस और सप्लाई ऑफ गुड्स के केस में और सप्लाई ऑफ सर्विस के केस में। वैसे इनवॉइस की प्रोविजन हमने टाइम ऑफ सप्लाई ये टॉपिक में भी देखी थी, ओके, पर दोनों के लिए इनवॉइस। तो देखो गुड्स में, ओके, अब मैं पहले तो मैं यहाँ ये कर देता हूँ कि इनवॉइस की चार सिचुएशंस गवर्नमेंट ने दी है। गवर्नमेंट कहती है कि हमने बिजनेस को एनालाइज किया है और बिजनेस को एनालाइज करने के बाद हमें पता चला कि बिजनेस के नेचर के हिसाब से टोटल चार सिचुएशंस है और चार सिचुएशंस में आपने किस तरह से इनवॉइस देना चाहिए। पहली सिचुएशन है नॉर्मल केस। नॉर्मली इंडिया के सारे सप्लायर ऑफ सर्विसेज ने इनवॉइस कैसे देना चाहिए, लेकिन कंटिन्यूअस सप्लाई ऑफ गुड्स होगा या कंटिन्यूअस सप्लाई ऑफ सर्विसेज होगा, I repeat continuous supply of goods होगा या कंटिन्यूअस सप्लाई ऑफ सर्विसेज होगा, तो वो सिचुएशन में इनवॉइस देने का तरीका थोड़ा अलग होगा। अगर अप्रोल और रिटर्न बेसिस पे होगा तो वो सिचुएशन में अलग होगा, और अगर आपका सब सर्विस इन बिटवीन ही बंद हो गया होगा तो वो केस में ओके यहाँ पे अलग होगा। तो चलिए सबसे पहले इनवॉइस के केस में आपके दिमाग में चार सिचुएशंस आ जानी चाहिए, नॉर्मल, कंटिन्यूअस और यहाँ पे सेल ऑन अप्रोल और रिटर्न बेसिस और cessation of supply of services. चलिए नॉर्मल केस में देख लेते हैं। नॉर्मल केस में गवर्नमेंट क्या कहती है, अगर कोई सप्लायर ऑफ गुड्स है, क्योंकि ये आपको क्लासिफिकेशन करना बहुत जरूरी होता है कि वो गुड्स है या सर्विस है, और इसके लिए आपको शेड्यूल टू और सेक्शन एट कंपोजिट और मिक्स सप्लाई, ओके, यहाँ हम जरूर देखेंगे। तो अब यहाँ जो है नॉर्मल केस में वो क्या कहते हैं, नॉर्मल केस में यहाँ पे ये कहते हैं कि issue of invoice on और बिफोर, ओके ध्यान से देखिएगा, अगर नॉर्मल केस और गुड्स है, गुड्स में दो टाइप के सप्लाई होते हैं, एक गुड्स में मूवमेंट है और एक गुड्स में मूवमेंट नहीं है। गुड्स में मूवमेंट मतलब क्या, मतलब क्या कि मैं आपको गुड्स डिलीवर कर रहा हूँ, आइदर सप्लायर मूव कर रहा है या रिसिपिएंट लेके जा रहा है। अगर गुड्स के मूवमेंट, गुड्स में मूवमेंट है तो ऑन और before, okay, on और before the time of removal, okay, on और before at the time of removal for supply, एक वर्ड ऐड कर देना, for supply, for supply, okay, मतलब आपने टैक्स इनवॉइस कब देना चाहिए, तो जब आप रिमूव कर रहे हो फॉर सप्लाई, ध्यान रखना, जब आप रिमूव कर रहे हो फॉर सप्लाई तब तक इनवॉइस दे देना चाहिए, उसके पहले भी दे सकते हो, पर फॉर सप्लाई मतलब क्या, मतलब अगर आप स्टॉक ट्रांसफर, स्टॉक ट्रांसफर कर रहे हो, समझ लो आपकी ब्रांच को भेज रहे हो, आपकी ब्रांच सेम स्टेट में है, ओके, और स्टॉक ट्रांसफर कर रहे हो, आपको ये पता होगा कि अगर आपकी ब्रांच सेम स्टेट में और सिंगल रजिस्ट्रेशन में है तो वो केस में टैक्स इनवॉइस देने की जरूरत नहीं है, वहाँ ओके स्टॉक ट्रांसफर चालान रूल 55 चालान बनता है। तो वो क्या कह रहे हैं कि अगर आप रिमूव कर रहे हो, रिमूवल फॉर सप्लाई होगा, सप्लाई मतलब sale transfer barter exchange lease rental disposal होगा, ये वर्ड मत बोलना, रिमूवल फॉर सप्लाई होगा, उस वक्त आपको टैक्स इनवॉइस देना पड़ेगा या उसके पहले भी आप दे सकते हो। उसके बाद में इन अदर केस, ओके, अब इन अदर केस मतलब कि गुड्स में मूवमेंट नहीं है। ओके, ध्यान से सुनिएगा, गुड्स के मूवमेंट नहीं है मतलब एज सच बेचा जा रहा है। मैंने क्लास में बेंचेस का एग्जांपल दिया था कि भाई मैंने हॉल जो है, हॉल में बेंचेस पड़े थे और, और, और बाकी सब इक्विपमेंट्स थे, तो कोई दूसरा क्लासेस वाला आया, मैंने एज सच उसको दे दिया। या कोई भी मशीन है जो मूवेबल है पर फिक्स है एक जगह और एज सच दूसरे को बेच दिया, तो एज सच जिसमें मूवमेंट नहीं है पर वो गुड्स है, मूवेबल है पर हमने एज सच बेच दिया, तो वो केस में जब आप डिलीवरी दोगे या मेड अवेलेबल करवाओगे उस वक्त आपको यहाँ पे सप्लाई ओके या टैक्स इनवॉइस देना पड़ेगा। उसके बाद में गवर्नमेंट ने एक छोटी सी अमेंडमेंट की और गवर्नमेंट ने एक पावर अपने पास रखी। लास्ट टाइम ही अमेंडमेंट हुई थी और ये अमेंडमेंट क्या, गवर्नमेंट कुछ कैटेगरी स्पेसिफाई कर सकती है in respect of, uh, supplies of goods और service, specify category of services और supplies in respect of which tax invoice shall be issued within such time and in such manner as prescribed. मतलब गवर्नमेंट ने ये जो है कि गवर्नमेंट ये कहती है कि भाई, अ, गवर्नमेंट कुछ सर्विसेज या सप्लाई नोटिफाई कर सकती है जिसमें इनवॉइस कब देना चाहिए ये गवर्नमेंट बताएगी। Subject to such condition and, um, condition mentioned therein, specify the category in respect of any other document deemed to be tax invoice and tax invoice may not be issued. हाँ, तो गवर्नमेंट ने तीन पावर, अभी तक इसका नोटिफिकेशन नहीं आया है, लेकिन गवर्नमेंट ने तीन पावर अपने पास रखी। यस, कि भाई नॉर्मली तो सप्लाई जो है वो गुड्स का यहाँ पे जब मूवमेंट होगी और नहीं होगी, लेकिन गवर्नमेंट ने ये तीन पावर्स अपने पास क्या रखी कि अगर कोई ऐसा नया ही सप्लाई, अजीबो गरीब सप्लाई हमारे सामने आ गया और ये जो अजीबो गरीब सप्लाई हमारे सामने आ गया और हमें समझ में आया कि मूव, जब गुड्स मूव होगा तब इनवॉइस देना पॉसिबल नहीं है, तो उसका टाइम हम अलग तरीके से बता सकते हैं बाय नोटिफिकेशन, लेकिन अभी उसका नोटिफिकेशन नहीं है। या फिर ओके इनवॉइस के जगह दूसरा कोई डॉक्यूमेंट अगर बना सकते हो तो हम दूसरा डॉक्यूमेंट स्पेसिफाई करेंगे। जैसे in case of movie, movie के केस में अगर सिनेमेटोग्राफिक फिल्म होगी तो टिकट ही आपका इनवॉइस बोला जाएगा। तो इस तरह से कोई अदर डॉक्यूमेंट होगे तो वो अदर डॉक्यूमेंट को ही हम इनवॉइस कह देंगे। ओके, या फिर हम कह देंगे कि चलो ये केस में टैक्स इनवॉइस देने की जरूरत नहीं है। ओके, तो ये गवर्नमेंट ने पावर रखा है लेकिन अभी तक कोई नोटिफिकेशन नहीं दिया है। ये तो सप्लाई ऑफ गुड्स के केस में हो। What do you mean by supply of service? Service होगा तो आपने इनवॉइस कब देना चाहिए, सर्विस होगा तो आपने इनवॉइस जो है ओके बहुत ही स्टैंडर्ड फॉर्मेट है। Okay, normally 30 days from the completion of service, यानी ऑन और बिफोर। ओके, ऑन और बिफोर मतलब पहले तो आप दे ही सकते हो, यानी अगर आप आज सर्विस प्रोवाइड कर रहे हो तो आप पहले भी दे सकते हो, ड्यूरिंग भी दे सकते हो, लेकिन सर्विस कंप्लीट होने के बाद आपको 30 दिन और अवेलेबल है और 30 दिन में आप कभी भी इनवॉइस दे सकते हो। ठीक है, देखो दोनों में क्या फर्क है। यहाँ पे रिमूवल तक इनवॉइस दे देना पड़ता है गुड्स के केस में, सर्विस में आपको नहीं, सर्विस में आपको 30 दिन मिलते हैं, यानी कंप्लीशन पे नहीं, 30 दिन भी एक्स्ट्रा मिलते हैं, तब तक आप इनवॉइस कभी भी दे सकते हो। उसके बाद में यहाँ पे लेकिन बैंकिंग, फाइनेंशियल इंस्टीट्यूशन, एनबीएफसी और इंश्योरेंस कंपनी होगी तो वो केस में 45 डेज का टाइम दिया गया है। I repeat, वो केस में 45 डेज का टाइम दिया गया है, तो 30 डेज एंड 45 डेज। लेकिन बेटा यहाँ पे ओके ये थर्ड वाला पॉइंट जहाँ स्टूडेंट इग्नोर कर देते हैं, ये मैं थोड़ा आपको बताना चाहूंगा। हो सकता है कि इसके ऊपर एमसीक्यू क्वेश्चन पूछ ले। क्या अगर इंश्योरेंस कंपनी होगी, बैंक होगी, एफआई होगा, एनबीएफसी होगा, टेलीकॉम सेक्टर ऐड किया है या अदर नोटिफाइड पर्सन where services provided to distinct person यानी डीडीपी, मतलब क्या कि अगर इंश्योरेंस कंपनी, बैंक या फाइनेंशियल इंस्टीट्यूशन और एक्सेट्रा अपने ही ब्रांच को सर्विस देती है जो सेपरेटली रजिस्टर्ड है, तो वो केस में हर ट्रांजैक्शन पर 30 दिन में इनवॉइस देना पॉसिबल नहीं है। क्यों? क्योंकि बैंक्स में एक में एक के ब्रांच में बहुत सारे ट्रांजैक्शंस होते हैं। एग्जांपल के तौर पे एसबीआई ब्रांच फ्रॉम पुणे और एसबीआई ब्रांच फ्रॉम सूरत, तो अब एसबीआई एसबीआई दुनिया भर के ट्रांजैक्शन पूरे इंडिया में करती है, branch to branch between DDP. तो वो केस में हर ट्रांजैक्शन पे इनवॉइस देना मतलब ये तो मर जाएंगे बेचारे, ओके, क्योंकि एसबीआई की तो हजार से ज्यादा ब्रांचेस है पूरे इंडिया में, तो ये तो मर जाएंगे बेचारे। तो ऐसे केस में ओके इनको इनवॉइस कब देना है? Okay, when supplier record in the books of account और, uh, last date of quarter which is later. मतलब क्या? मतलब हर ट्रांजैक्शन पे इनवॉइस ना देते हुए अगर इन ब्रांच ट्रांजैक्शन होगा तो वो केस में जिस दिन बुक्स में एंट्री करेंगे उस दिन, अगर बुक्स में एंट्री करेंगे उस दिन, पर क्वार्टर एंड में और क्वार्टर एंड में सब सेटल कर देना पड़ेगा, which is okay sorry which is later नहीं, which is earlier. मतलब क्या, जनरली एक एग्जांपल के तौर पे यहाँ पे, अ, इंटर ब्रांच ट्रांजैक्शन बैंकिंग है, इंश्योरेंस है, ये क्वार्टरली सेटल करते हैं। मतलब समझ लो ओके पुणे एसबीआई ने सूरत एसबीआई को सर्विस दिया, तो ऐसे केस में जितने भी transaction Pune SBI to Surat SBI होता है तो वो केस में ये सारे ट्रांजैक्शन जो है ओके वो यहाँ क्वार्टर के एंड में सेटल करते हैं। तो फिर ऐसे केस में transaction wise within 30 days invoice देने की जरूरत नहीं है। जो क्वार्टर के एंड में जिस दिन सेटल होगा ओके उस दिन पूरा इनवॉइस एक साथ बना लिया तो भी चलेगा। लेकिन अगर क्वार्टर के एंड में सेटल होने के पहले अगर बुक एंट्री कर दिया जाए, यानी बुक एंट्री पहले कर दी तो फिर बुक एंट्री पे इनवॉइस जाएगा, which ever is earlier. तो ये, ये जो क्लॉज है, सी क्लॉज है, याद रखना, क्योंकि ये कुछ सेक्टर को ओके गवर्नमेंट ने यहाँ पे स्पेशली डीडीपी ट्रांजैक्शन हो गए तो वो सेक्टर के लिए इन्होंने क्वार्टर एंड या उसके पहले book entry okay whichever is earlier तो वहां से लिया जाएगा। चलिए वेरी गुड ओके, चलो फटाफट अटेंडेंस लगाओ, ये गलत बात है। आगे आप अगर ये रिवीजन कर रहे हो और, और यहाँ पे आप ये देख रहे हो तो फटाफट मुझे अटेंडेंस सबकी दिखनी चाहिए, अटेंडेंस सबकी दिखनी चाहिए, ठीक है ओके। चलिए उसके बाद में कंटिन्यूअस सप्लाई ऑफ गुड्स और कंटिन्यूअस सप्लाई ऑफ सर्विस। फटाफट मैं दो मिनट बाद देखूँगा, सबकी अटेंडेंस देखनी चाहिए मेरे को। ओके, जो भी देख रहे हैं कंटिन्यूअस सप्लाई ऑफ गुड्स और कंटिन्यूअस सप्लाई ऑफ सर्विस, इसकी डेफिनेशन मैंने चार्ट में नहीं ली है शायद, वो डेफिनेशन आपने ओके स्टिकी नोट से अटैच कर देना, डेफिनेशन जो बुक में से लिख के मैं अभी आपको एक्सप्लेन कर देता हूं, पर डेफिनेशन जो है ओके आपने अटैच कर देना। कंटिन्यूअस सप्लाई ऑफ गुड्स यानी क्या, कंटिन्यूअस सप्लाई ऑफ गुड्स में ओके कंटिन्यूअस और रिकरेंट बेसिस पे सप्लाई किया जा रहा है। ओके, जहां रिसिपिएंट पीरियोडिकली पेमेंट कर रहा है, जहां पहला पॉइंट कंटिन्यूअस और रिकरेंट बेसिस पे सप्लाई किया जा रहा है। ओके, सप्लाई वो इलेक्ट्रिसिटी हो या कोई लिक्विड हो। ओके, आ, दूसरा इलेक्ट्रिसिटी, गैस और लिक्विड कुछ भी हो। दूस-, तीसरा वो जिसमें पीरियोडिकल पेमेंट सामने वाला करने वाला है। ओके, ये अगर सप्लाई होगा और, और any notified supply of the government, उसे कंटिन्यूअस सप्लाई बोला जाएगा। सिंपल वर्ड में ओके, जो गुड्स का सप्लाई, जैसे गैस का सप्लाई है, उसके बाद में मैंने दूध वाले का एग्जांपल दिया था कि दूध वाला आपको सप्लाई कर रहा है, कंटिन्यूअस बेसिस पे कर रहा है। उसके बाद में यहाँ पे कोई लिक्विड प्रोडक्ट है वो सप्लाई कर रहा है। तो जो भी यहाँ पे ओके, चलो फटाफट ओके, जो भी कनेक्टेड है ओके, मजा आएगा आपको रिवीजन में। अपनी यस लाइक करके अटेंडेंस लगाओ, लाइक करके अटेंडेंस लगाओ। तो कंटिन्यूअस सप्लाई ऑफ गुड्स होगा। ओके, तो ये, ये सिचुएशन में यहाँ पे इनवॉइस देने का तरीका अलग होगा। तो कंटिन्यूअस सप्लाई ऑफ गुड्स मतलब जो कंटिन्यूअस और रिकरेंट बेसिस पे सप्लाई किया जा रहा है, it may be electricity, it may be okay, यहाँ पे थ्रू पाइपलाइन हो, ओके थ्रू पाइपलाइन हो, कंड्यूट हो, और what ever the area okay वो मोड आप यूज कर रहे हो। और फिर इसमें इंपॉर्टेंट क्या है, इंपॉर्टेंट रिसिपिएंट पीरियोडिकली पेमेंट कर रहा है या any notified goods by service. हाँ, यहाँ पे तीन महीने का क्राइटेरिया नहीं है। अगर कंटिन्यूअस सप्लाई ऑफ सर्विस होगी तो वहां तीन महीने का क्राइटेरिया, अगर आपका कॉन्ट्रैक्ट तीन महीने से ज्यादा होगा तो ही कंटिन्यूअस सप्लाई ऑफ सर्विस कहा जाएगा। गुड्स केस में ऐसा नहीं है, गुड्स के केस में पांच दिन होगा, दस दिन होगा, बीस दिन होगा, तो भी वो कंटिन्यूअस सप्लाई ऑफ गुड्स कहा जाएगा। ओके, ये हुई ना बात। तो ऐसे सिचुएशन में okay continuous supply of goods होगा तो इनवॉइस क्या होगा। अब गवर्नमेंट ये मानती है कि अगर कंटिन्यूअस सप्लाई ऑफ गुड्स होगा तो रिमूवल पे इनवॉइस देना पॉसिबल नहीं है, क्योंकि जैसा गैस, गैस की पाइपलाइन है, ओके गैस जा रहा है, कैसे रिमूव डिसाइड करें, ओके अरे रिमूव हुआ अभी इनवॉइस दो, अरे वो तो कंटिन्यूअस रिमूव हो रहा है भाई, उसमें इनवॉइस देना पॉसिबल नहीं है। इसलिए उनके लिए एक सेपरेट क्राइटेरिया का और उनके लिए क्या ओके क्राइटेरिया रखा है कि दोनों कॉन्ट्रैक्ट के अंडर में सप्लाई होना चाहिए। हाँ, एक वर्ड बड़ा इंपॉर्टेंट है कि दोनों कॉन्ट्रैक्ट के अंडर में सप्लाई होना चाहिए। तो ऐसे सिचुएशन में okay continuous supply of services में अगर आप सक्सेसिव स्टेटमेंट या सक्सेसिव पेमेंट, अब आप जैसे दूध वाला, दूध वाला मंथली जो है ओके आपको एक स्टेटमेंट बना के देता है, ओके या अ, यहाँ पे न्यूज़पेपर वाला या फिर गैस का आपका मंथली स्टेटमेंट आता है, तो जिस दिन सक्सेसिव स्टेटमेंट बन रहा है या फिर सक्सेसिव पेमेंट एक साथ पेमेंट आ रहा है, which ever is earlier, Which ever is earlier, okay, तो यहाँ पे ऑन और बिफोर, ओके, आप इनवॉइस दे सकते हो। समझ लो आपका, ओके, यहाँ पे दूध वाला अगले महीने के 5 तारीख तक आपको स्टेटमेंट बना के देता है, तो वो 5 तारीख या उसके पहले कभी भी टैक्स इनवॉइस दे सकता है। ख्याल रखना, सप्लाई ऑफ गुड्स के केस में सक्सेसिव स्टेटमेंट और successive payment, which ever is earlier लिखना हो तो लिख दो which ever is earlier, okay, तब आप टैक्स इनवॉइस दोगे। लेकिन सर्विस में क्या है, सर्विस में कंटिन्यूअस सप्लाई ऑफ सर्विस तभी बोला जाएगी अगर वो कंटिन्यूअस और रिकरेंट बेसिस पे दिया, अंडर कॉन्ट्रैक्ट दिया और पीरियड 3 मंथ से ज्यादा है और पीरियोडिकल पेमेंट है और any service notified by the government, definition लिख लेना बेटा, ओके, आपको काम आएगी। यहाँ स्टिकी नोट्स लगा के बाद में चार्ट में अगर प्रिंट आउट लिया होगा तो, तो ऐसे सिचुएशन में वो केस में यहाँ कंटिन्यूअस सप्लाई ऑफ सर्विस कही जाएगी। नाउ अब यहाँ पे नेक्स्ट हम देखें तो कंटिन्यूअस सप्लाई ऑफ सर्विस में इन्होंने इनवॉइस देने के 3 क्राइटेरिया रखे। कम ऑन यार, कंटिन्यूअस सप्लाई ऑफ सर्विस के इनवॉइस देने के 3 क्राइटेरिया रखे हैं। पहला, okay, due date of payment ascertainable in a contract. Okay, due date of payment, uh, uh, ascertainable मतलब ये क्या है, ये यहाँ पे ऐसा है कि समझ लो मेरा रेंटिंग एग्रीमेंट हुआ और रेंट एग्रीमेंट मेरा यहाँ पे ओके 11 महीने का हुआ है। 11 महीने का रेंट एग्रीमेंट मतलब पीरियड जो है 3 महीने से ज्यादा है। अगर पीरियड 3 महीने से ज्यादा है तो वो केस में कंटिन्यूअस सप्लाई ऑफ सर्विस बोला जाएगा। अब, अब वो कंटिन्यूअस सप्लाई ऑफ सर्विस बोला जाएगा तो वो सिचुएशन में मैंने कॉन्ट्रैक्ट में क्लियर लिखा हुआ है कि हर महीने के 10 तारीख के अंदर मेरा टेनेंट, मेरा रिसिपिएंट पेमेंट करेगा। तो ये पेमेंट जो है वो रिसिपिएंट है, अगर आपको लिखना है तो लिख देना कि date of payment by recipient, और वो ड्यू डेट फिक्स है। मैंने अपने कॉन्ट्रैक्ट में ड्यू डेट फिक्स की हुई है कि मेरा टेनेंट जो है वो 10 तारीख के अंदर मुझे पे करेगा। तो ऐसे सिचुएशन में एज अ लैंडलॉर्ड मुझे कब तक इनवॉइस देना पड़ेगा, तो एज अ ऐसे केस में दोस्तों एज अ लैंडलॉर्ड मुझे इनवॉइस देना पड़ेगा और वो इनवॉइस देना पड़ेगा 10 तारीख के उसके पहले, ऑन और बिफोर ओके 10 जो ड्यू डेट फिक्स की है तो सच ड्यू डेट के पहले आपको वो इनवॉइस दे देना पड़ेगा। जैसे एनुअल मेंटेनेंस कॉन्ट्रैक्ट है, एनुअल मेंटेनेंस कॉन्ट्रैक्ट साल भर का लिया हुआ है और आपने जो है यहाँ ड्यू डेट फिक्स की हुई है, तो वो ड्यू डेट जब जब भी आएगी ओके वो टू that extent जितना भी मैं सर्विस देता हूँ या जितना भी मैं रेंट लेता हूँ वो केस में यहाँ पे उतने अमाउंट तक का इनवॉइस आपको ड्यू डेट के पहले इशू कर देना पड़ेगा अगर ड्यू डेट असर्टेनेबल होगी। अगर ड्यू डेट असर्टेनेबल नहीं होगी, ओके, जैसे एग्जांपल के तौर पे मैं कोई क्लास ले रहा हूँ और क्लास 6 महीने का है और 6 महीने क्लास कर लेते वक्त ओके स्टूडेंट मेरे पास आया और उसने कहा कि सर ओके मैं पेमेंट कैसे करूं, मैंने खुद ओके कहा 3 इंस्टॉलमेंट होगी। ओके, मैंने ओके पीरियोडिकल पेमेंट में ले रहा हूँ as per the terms of contract, जिसमें मैं अपने इनवॉइस पे लिखूंगा कि आप 3 इंस्टॉलमेंट में पे करोगे, लेकिन इंस्टॉलमेंट की डेट फिक्स नहीं किया। मतलब ओके कभी-कभी ऐसा भी हो सकता है कि मैं इंस्टॉलमेंट की डेट फिक्स कर रहा हूँ कि देखो अभी आपको इस, आज देना है फिर 2 महीने बाद देना है, और डेट लिख कर दे दिया मैंने कि आपको यहाँ पे इस, इस डेट को देना है, लेकिन ये, ये केस में मैंने इंस्टॉलमेंट की डेट नहीं दिया। मैंने कहा कि देखो पोर्शन वाइज लूंगा ओके, पर ड्यू डेट क्या होगी मुझे नहीं पता।
तो अब ड्यू डेट नहीं, पर छह महीने के अंदर तीन इंस्टॉलमेंट लेना है, तो ऐसे सिचुएशन में ड्यू डेट असर्टेनेबल नहीं होगी। I repeat, due date अगर असर्टेनेबल नहीं होगी तो डेट ऑफ पेमेंट रिसीव्ड, यानी ओके जब जब भी स्टूडेंट मुझे पेमेंट लाके देगा उस दिन या उसके पहले मैं कभी भी टैक्स इनवॉइस दे सकता हूं। ओके, डेट ऑफ पेमेंट या date of payment equals to date of payment by recipient. Okay, ये लिख देना, डेट ऑफ पेमेंट मतलब date of payment by recipient, ये आप लिख सकते हो। ओके, यहाँ पे और next event fix in a contract. Event fix in a contract मतलब क्या कि मतलब यहाँ पे बहुत सी बार जब कंटिन्यूस सप्लाई सर्विस होता है तो पेमेंट इवेंट वाइज होता है। अब इवेंट वाइज कैसे होता है, जैसे ले लो कंस्ट्रक्शन सर्विस। ओके, मैं कंस्ट्रक्शन सर्विस दे रहा हूँ, आपको पूरा बिल्डिंग बांध के दे रहा हूँ। अब बिल्डिंग बांध के दे रहा हूँ, इसमें ड्यू डेट फिक्स नहीं है, पर मैंने इवेंट फिक्स किए। इवेंट फिक्स किए मतलब क्या, प्लिंथ पे इतना लूंगा, फर्स्ट फ्लोर पे इतना लूंगा, सेकंड फ्लोर पे इतना लूंगा, थर्ड फ्लोर पे, जैसा जैसा मैं कंप्लीशन करूंगा उतना पैसा लूंगा। तो प्लिंथ पे मैं थर्टी परसेंट लूंगा, फर्स्ट फ्लोर पे और टेन परसेंट लूंगा, सेकंड फ्लोर पे और टेन परसेंट लूंगा। तो अगर कोई कंटिन्यूस सप्लाई ऑफ सर्विस दे रहा है, जैसे आर्किटेक्चर सर्विस, कंस्ट्रक्शन सर्विस, और उसमें इवेंट फिक्स किए हुए, I repeat, उसमें क्या इवेंट फिक्स किए हुए, तो जिस दिन वो इवेंट कंप्लीट हुआ, जैसे प्लिंथ कंप्लीट हुई और प्लिंथ पे मैंने कितना मांगा है थर्टी परसेंट, तो मुझे थर्टी परसेंट का invoice, okay last day of completion of event, यानी जिस दिन प्लिंथ कंप्लीट होगी उस दिन या उसके पहले मुझे वो इनवॉइस इशू करना पड़ेगा। दोस्तों एग्जाम के हिसाब से वेरी वेरी इंपॉर्टेंट, इसके ऊपर केस स्टडी आ सकती है और इससे रिलेटेड क्वेश्चंस अच्छे से पढ़ के जाना है। इस बार आपके एग्जाम में मैं इसके ऊपर केस स्टडी एक्सपेक्ट कर रहा हूं। तो इस तरह से तीन इवेंट मैंने यहाँ पे दिए, समझा होगा तो कहिए yes yes, okay, MZ MZ, मजा आ गया, ओके ये स्पीड से हमारा चलेगा तो आपका रिस्पॉन्स मुझे समझेगा। और दोस्तों यहाँ पे जितने भी स्टूडेंट कनेक्टेड है, ओके फटाफट अपनी अटेंडेंस लगाओ, ऐसे मत करो। और अभी समझा होगा तो लाइक करो फटाफट, ओके, और एमजेड एमजेड टाइप करो, वेरी गुड, मजा आ गया। ओके, उसके बाद में यहाँ पे <clears throat> next हम बात करेंगे गुड्स सेंट ऑन रिटर्न और approval basis. Goods sent on return और अप्रूवल बेसिस मतलब क्या, ओके अ, जैसा आप सेल हो रहे हैं, सेल हो रहे हैं तो एग्जाम्पल के तौर पे मैंने बहुत बेसिक और डे टू डे लाइफ का एग्जाम्पल अपने क्लास में भी लिया था और मैं अभी भी ले रहा हूँ। शायद आपने नहीं देखा होगा, लेकिन अभी किसी ने बचपन में जरूर देखा होगा कि यहाँ पे ओके सेल ऑन अप्रूवल और रिटर्न बेसिस में क्या होता है। सेल ऑन अप्रूवल और रिटर्न बेसिस में यहाँ पे जहां तक देखा जाए तो एक एग्जाम्पल मैंने ये लिया था जब मैं पढ़ाता था कि एक साड़ी वाला आज भी हमारे घर पे आता है, और कि मेरा नेटिव प्लेस जो महाराष्ट्र में अमरावती है, तो यहाँ पे आज भी मेरे घर पे आता है, और कि वो पूरे अपने रिक्शा में आता है, रिक्शा मतलब ऑटो रिक्शा में आता है, बीस साल से आ रहा है हमारे घर में, और वो सब साड़ी लेके आ रहा है। ओके, यानी ऐसे स-, स-, साड़ी इसके गट्ठे बांध के आता था, फिर वो जो है ओके घर में बैठ जाता था, घर की सारी लेडीज, अरे मेरी मम्मी भाभी वगैरह सब, ओके बुआ वगैरह सब बैठ जाती थी उसके पास, वो सबको साड़ियाँ बता रहा है। जैसे आपने अमीर घराने में ज्वेलर्स वाले को देखा होगा, ऐसी मूवी में देखा होगा कि ज्वेलर्स आ गया घर पे बता रहा है। ओके, तो वो क्या है कि वो जब अपने वेयरहाउस से, ध्यान से इवेंट को ध्यान रखना, अपने वेयरहाउस से गुड्स को रिमूव करता था और गुड्स को रिमूव करके घर पे आता था और घर पे आकर वो सबको साड़ियाँ बता रहा है।
ओके, अब वो साड़ियाँ बता रहा है तो वो ब-, ओके भाभी जी ये रख लो आप, ये अच्छी लगेगी वो अच्छी लगेगी। अब मैं मेरे आज भी आ-, ओके, अ, भाई, अ, दो महीने पहले की बात है जब मैं अपने घर पे गया, ओके, तो मेरे वाइफ को भी भाभी जी ये अच्छी लगेगी, भैया को तो मैंने बचपन से देखा है, ओके, <laughs> जहाँ तक है भैया मना नहीं करेंगे। तो अब वो क्या होता है कि वो भाभी जी अब ये रखो आप देखो, नहीं तो मैं लेके जाऊंगा, आप रखो तो देखो तो। और एक दो ऐसे दस साड़ी जमा हो गई भाभी जी के पास। और यहाँ पे उसने क्या क-, वादा किया कि आप सिर्फ देखो, नहीं अच्छी लगी तो मैं वापस लेके जाऊंगा। यानी गुड्स सेल हो रहा है बट अप्रूवल और रिटर्न बेसिस, मतलब अप्रूवल नहीं तो रिटर्न कर लूंगा। ऐसे केस में वो साड़ी वाला इनवॉइस कब बनाएगा? तो वो साड़ी वाला इनवॉइस कब बनाएगा? ओके, यहाँ पे ध्यान सुनना, वो साड़ी वाला इनवॉइस कब बनाएगा? तो अब यहाँ, यहाँ पे साड़ी को मत देखो नालायक को, वो देखो कि वो इवेंट क्या है। जिस दिन उसने अपने वेयरहाउस से रिमूव किया, रिमूव नहीं, ओके, ज-, इसके केस में नॉर्मल रूल रिमूवल पे पॉसिबल ही नहीं है। वो कब बनाएगा? ओके, जब यहाँ पे कस्टमर से अप्रूवल मिल जाएगा। अब ओके, जब कस्टमर से अप्रूवल मिल जाएगा, ओके, वो केस में उस दिन वो इनवॉइस बनाएगा। आप क्या लिखोगे? बिफोर और at the time of supply fructified और अप्रूव्ड बाय रिसिपिएंट। अगर छह महीने के अंदर अप्रूव नहीं मिला, ओके, सुनो, छह महीने के अंदर अप्रूवल नहीं मिला from the date of removal, तो जिस दिन सिक्स मंथ कंप्लीट हो जाएंगे उस दिन, which is earlier. अगर छह महीने के अंदर अप्रूवल मिल गया तो जिस दिन अप्रूवल मिला उस दिन या उसके पहले इनवॉइस बना सकते हैं, या छह महीने के अंदर अप्रूवल नहीं मिला फ्रॉम रिमूवल, तो ओके जिस दिन सिक्स मंथ कंप्लीट हो गए उस दिन वो इनवॉइस बनाएगा। लेकिन ये जो क्राइटेरिया ओनली गुड्स के केस में अप्लीकेबल है, ये सर्विस के केस में अप्लीकेबल नहीं है। ओके, ओनली गुड्स के केस में अप्लीकेबल होगा। उसके बाद में बेटा यहाँ पे cessation of supply of services, cessation मतलब क्या? कभी-कभी क्या होता है कि specially service contract, service contract in between बंद हो जाते हैं। जैसे मैं अभी मेरा एग्जांपल लेता हूँ, एक इंटीरियर डेकोरेटर था, ओके, और मैंने अपने ऑफिस के लिए उसको लगाया, ओके, हमारा कॉन्ट्रैक्ट समझ लो एक लाख रुपए का डिसाइड हुआ, लेकिन उसने कुछ एक्टिविटी के बाद देखा कि यार वो सही ढंग से नहीं कर रहा है, ओके, उसकी कुछ ट्वेंटी परसेंट एक्टिविटी हो गई थी, और ट्वेंटी परसेंट एक्टिविटी होने के बाद देखा कि वो सही ढंग से नहीं कर रहा, मैंने कहा नहीं यार तू नहीं मत कर। अब कॉन्ट्रैक्ट तो एक, ओके, यहाँ पे एक लाख रुपए का हो गया था पूरा, लेकिन मैंने ट्वेंटी परसेंट सर्विस पर तेईस, ओके, सीज कर दिया। मैंने कहा नहीं ओके आप तुझे नहीं करना है। अब आप वो उस इंटीरियर डेकोरेटर को देखो, वो इंटीरियर डेकोरेटर जो है यहाँ पे जहां तक देखा जाए उसने ट्वेंटी परसेंट का सर्विस कंप्लीट कर दिया था। तो लॉ क्या कहता है? लॉ ये कहता है कि अगर किसी भी सर्विस प्रोवाइडर की सर्विस जो इन बिटवीन सीज हो जाए तो टू that extend, यानी जितना उसने सर्विस दिया, कितना उसने सर्विस दिया, ट्वेंटी परसेंट जो दिया है, ओके, अगर उसने 20% सर्विस दिया है तो 20% सर्विस तक का उसको इनवॉइस देना पड़ेगा। At the time when service is cease, यानी जिस दिन सीज कर दी उसी दिन इनवॉइस देना पड़ेगा, और वो invoice to the extent okay of supply made, okay जितना सप्लाई किया उतने सप्लाई तक इनवॉइस देना पड़ेगा। तो चलिए दोस्तों, ये हमने अलग-अलग सिचुएशंस देखी कि जहाँ इनवॉइस कैसे इशू किया जा सकता है, और सारी सिचुएशंस मैंने इसमें कवर कर ली। आपके लिए एक होमवर्क, स्टिकी नोट्स पे कंटिन्यूअस सप्लाई ऑफ सर्विस और कंटिन्यूअस सप्लाई ऑफ गुड्स के यहाँ पे डेफिनेशन लिख लेना और यहाँ अटैच कर देना। करोगे ना होमवर्क? बोलिए यस सर। ओके चलिए, अब यहाँ पे content of invoice and voucher. भाई मैं ये आपको कहूँ क्या, ओके कंटेंट ऑफ इनवॉइस और वाउचर एक बार पढ़ लेना। मतलब क्या आपके इनवॉइस में क्या होना चाहिए, मैं सबके नहीं दे रहा हूँ, पर ये जरूर देख लेना कि भाई ओके नेम, एड्रेस और जीएसटीएन सप्लायर का होना चाहिए, एचएसएन, उसके बाद में कॉन्जिक्यूटिव सीरियल नम-, अ, नंबर सीरीज यानी इनवॉइस नंबर होने चाहिए, डेट ऑफ इश्यू होना चाहिए, नेम एंड एड्रेस और जीएसटीएन ऑफ रिसिपिएंट, अगर रिसिपिएंट रजिस्टर्ड है, बी टू बी ट्रांजेक्शन है तो उसका भी जीएसटीएन चाहिए। Other details of unregistered recipient, मतलब अनरजिस्टर्ड होगा तो एटलीस्ट उसकी भी डिटेल्स होनी चाहिए। और यहाँ पे अगर अमाउंट पचास हजार से ज़्यादा है, ये मैं आ, मेरे तरफ से बोल रहा हूँ, अमाउंट पचास हजार से ज़्यादा है तो उसका एड्रेस भी और प्लेस ऑफ सप्लाई भी होना चाहिए। HSN code, description of goods, quantity of goods, okay, total value, taxable value, GST tax rate अलग से मेंशन होना चाहिए, amount of tax, place of supply भी होना चाहिए, एड्रेस ऑफ डिलीवरी, ओके, अगर रिवर चार्ज होगा तो वो वहाँ पे एक ऑप्शन होना चाहिए, रिवर चार्ज होगा तो रिवर चार्ज पे टिक का ऑप्शन होना चाहिए कि भाई इसका टैक्स रिसिपिएंट देगा। और कि डिजिटल सिग्नेचर अगर रिक्वायर्ड होगी तो वो nature of document, quick QR code, okay QR code भी यहाँ पे ओके स्पेशली ई इनवॉइस के केस में क्यूआर कोड कंपलसरी है। और अगर आपका 500 करोड़ से ज़्यादा टर्नओवर होगा तो वो सिचुएशन में अनरजिस्टर्ड को सप्लाई किया तो क्यूआर कोड ओके यहाँ पे जरूरी है, उसके बारे में आगे पढ़ेंगे। नेक्स्ट वेरी वेरी इंपॉर्टेंट, इसके ऊपर आपको क्वेश्चन आ सकता है और वो क्वेश्चन क्या आएगा, ओके अ, अ, कौन सी ऐसी केसेस है जहाँ टैक्स इनवॉइस नहीं भी दिया तो भी चलेगा। वेरी वेरी इंपॉर्टेंट, एग्जाम में इसके ऊपर क्वेश्चन आएगा। एक बार फिर से, कौन सी ऐसी केसेस है जहाँ टैक्स इनवॉइस नहीं भी दिया तो भी चलेगा। ओके, तो इश्यू ऑफ टैक्स इनवॉइस, अगर आपका पर ट्रांजेक्शन, I repeat, आपका पर ट्रांजेक्शन वैल्यू लेस देन 200 होगा, अगर आपका पर ट्रांजेक्शन वैल्यू लेस देन 200 होगा और सप्लाई बी टू बी होगा, सप्लाई बी टू बी होगा तो वो केस में इनवॉइस तो देना पड़ेगा। मतलब बी टू बी के केस में इनवॉइस देना पड़ेगा, क्यों ना आपका ट्रांजैक्शन एक सौ पचास रुपए का होगा। जैसे मेरी कंपनी, मेरी कंपनी कोई स्टेशनरी शॉप गई और मैंने कहा एक पेन देना, पेन पचास रुपए का हुआ तो वो जो पेन पचास रुपए का होगा, लेकिन मैंने कहा नहीं भाई मुझे कंपनी के नाम पे बिल चाहिए, तो वो ओके पचास रुपए का क्यों ना पेन होगा, वो कंपनी के नाम पे बिल होगा तो उसे मुझे जीएसटी देना पड़ेगा। Okay okay transaction less than two hundred होगा। लेकिन ओके, यहाँ पे बी टू सी होगा, बी टू सी होगा तो वो केस में ये देखो मल्टीप्लेक्स होगा तो मल्टीप्लेक्स में टैक्स इनवॉइस देना पड़ेगा और आपका टैक्स इनवॉइस टिकट ही माना जाएगा अगर मल्टीप्लेक्स स्क्रीन होगी तो। ओके, अगर रिसिपिएंट टैक्स इनवॉइस मांगता है बी टू सी के केस में तो वो केस में देना पड़ेगा। बस एक ही ऐसी केस है, एक ही ऐसी केस है यहां पे कि अगर, अगर यहां यानी अगर आप ये लिखोगे, देखो बी अगर इनवॉइस वैल्यू लेस देन 200 है और आप ये सप्लाई कर रहे हो तो आपने टैक्स इनवॉइस नहीं भी दिया तो भी चलेगा, टैक्स इनवॉइस नहीं भी दिया चलो ही चलेगा। पर इसके तीन एक्सेप्शन है। एक्सेप्शन तीन, पहला अगर बी टू बी ट्रांजैक्शन होगा तो देना पड़ेगा, मल्टीप्लेक्स होगा तो देना पड़ेगा, रिसिपिएंट टैक्स इनवॉइस चाहता होगा तो देना पड़ेगा, even in case of B to C transaction. तो आप पहली लाइन लिखोगे कि वैल्यू लेस देन 200 होगा तो इनवॉइस देने की जरूरत नहीं है, टैक्स इनवॉइस देने की जरूरत नहीं है। ओके, लेकिन तीन एक्सेप्शंस है। उसके बाद में अगर आपने टैक्स इनवॉइस नहीं दिया होगा, क्योंकि ट्रांजैक्शन छोटे-छोटे, बच्चा चॉकलेट मांगने आ गया, बच्चा स्टेशनरी मांगने आ गया, बी टू सी ट्रांजैक्शन है, ओके, और वो यहाँ टैक्स इनवॉइस नहीं मांग रहा है, तो फिर अगर आपने टैक्स इनवॉइस नहीं दिया होगा तो at the end of the day, ये बहुत इंपॉर्टेंट स्टेटमेंट है, at the end of the day आपको उसका एक कंसोलिडेटेड पूरे दिन का जितने भी आपने छोटे-छोटे ट्रांजैक्शन किए बी टू सी और उसमें आपने टैक्स इनवॉइस नहीं दिए, तो at the end of the day आपको एक कंप्लीट इनवॉइस, ओके, आपको एक कंप्लीट इनवॉइस बना के रखना पड़ेगा। ओके, कंप्लीट इनवॉइस बना के रखना पड़ेगा for the purpose of audit. समझ लो मैंने सुबह 20 रुपए की चॉकलेट बेची, स्टेशनरी शॉप है, फिर एक पेंसिल बेची 5 रुपए की, फिर मैंने एक कस्टमर आया बी टू सी, मैंने 10 रुपए का और कोई बेचा, ऐसे सारे ट्रांजेक्शन की टोटल का एक कंसोलिडेटेड इनवॉइस आपको बना के रखना पड़ेगा। तो ये इंपॉर्टेंट प्रोविजन है। अगर वैल्यू 200, अगर वैल्यू 200 है उससे जाता है तो फिर तो आपको बी टू बी हो या बी टू सी हो आपको इनवॉइस बनाना पड़ेगा। तो इस तरह से हमने टैक्स इनवॉइस के कॉन्सेप्ट देखे। ओके, गुड्स के केस में, सर्विस के केस में 200 रुपए से कम होगा तो वो भी देख लिया। चलो आ जाइए, manner of issuing tax invoice. आप टैक्स इनवॉइस कैसे दोगे? तो आप टैक्स इनवॉइस जो दोगे ये ट्रिप्लिकेट कॉपी में दोगे। जनरली सप्लाई ऑफ गुड्स होगा, सुनिए, सप्लाई ऑफ गुड्स होगा तो आप टैक्स इनवॉइस की 3 कॉपी बनाओगे, सर्विस होगा तो आप टैक्स इनवॉइस की 2 कॉपी बनाओगे, और टैक्स इनवॉइस की सारी डिटेल जीएसटीआर 1 में <clears throat> जीएसटीआर 1 में देना पड़ेगा। लेकिन कुछ केस में ई इनवॉइस <coughs> कुछ केस में ई इनवॉइस आपको बनाना पड़ेगा और उसमें इनवॉइस रेफरेंस नंबर देना पड़ेगा। अगर आप ई इनवॉइस बनाते हो तो फिर ये कॉपीज की जरूरत नहीं है। ई इनवॉइस कॉन्सेप्ट क्या है थोड़ा मैं आपको ये समझा दूं। हाँ, ई इनवॉइस कॉन्सेप्ट क्या है थोड़ा मैं आपको ये प्रोसीजर से समझा देता हूं। ओके, ई इनवॉइस जो है अब आपके, आपका आप खुद नहीं बनाओगे। एग्जाम्पल के तौर पे ये प्रोसीजर दिए इजीली समझने के लिए। सप्लायर है और रिसिपिएंट है और आप ई इनवॉइस के नोटिफाइड कैटेगरी में आते हो। सुनो, ई इनवॉइस के नोटिफाइड कैटेगरी में आते हो, ठीक है। <clears throat> <coughs> सॉरी बेटा, तो ऐसे केस में ओके आपको इनवॉइस के रजिस्ट्रेशन पोर्टल पे जाके, क्योंकि ऐसे इनवॉइस के रजिस्ट्रेशन पोर्टल बना के रखे हैं जिसको आईआरपी कहते हैं, ओके ये पोर्टल पे जाके इनवॉइस बनाना पड़ेगा। आपको सारी डिटेल्स यहाँ पे स्कीमा आता है, ओके तो आपको सारी डिटेल्स इंक्लूडिंग ट्रांसपोर्ट डिटेल भी दे दो, और आपको यहाँ पे, आ, वो स्कीमा में ओके आपको कंप्लीट करनी पड़ेगी, वो आपको एक्सेल अपलोड करनी पड़ेगी, स्कीमा में कंप्लीट करनी पड़ेगी, ओके और वो सारी डिटेल्स कंप्लीट करने के बाद ओके यहाँ पे आपका इनवॉइस वैलिडेशन होगा, क्यूआर कोड होगा, IRN invoice reference number okay जो 64 कैरेक्टर का होगा और क्यूआर कोड उस ओके वो जनरेट होगा। वो जनरेट होने के बाद आपको इनवॉइस की पीडीएफ कॉपी आ जाएगी। मतलब आप, आप इनवॉइस नहीं बना रहे हो, आप इनवॉइस पोर्टल पे जाके इनवॉइस बना रहे हो और वो जो इनवॉइस की पीडीएफ कॉपी आ गई वो आपने रिसिपिएंट को इश्यू किया तो भी चलेगा। इसका फायदा क्या होगा, अगर आप ई इनवॉइस बना रहे हो, ये नीचे वाले पेज पे दिख जाएगा आपको, हाँ, नीचे वाले पेज पे लिया है मैंने ये चार्ट। अगर आप ई इनवॉइस बना रहे हो, ओके जो कंपलसरी है नोटिफाइड केसेस में, सर ई इनवॉइस कब कंपलसरी है आगे हम देखेंगे। तो अगर आप ई इनवॉइस बना रहे हो तो ये सिचुएशन में यहाँ पे ओके आपने जो भी इंफॉर्मेशन दी उस इंफॉर्मेशन के बेस पे आपका जीएसटीएन पोर्टल, जीएसटीएन पोर्टल अलग है, ई इनवॉइस का पोर्टल अलग है, ई वे बिल का पोर्टल अलग है, ये तीन पोर्टल अलग अलग है। ई इनवॉइस ओके आईआरपी पे आपने जनरेट किया, पर ये जो आईआरपी पोर्टल है ये डेटा जो आ, उसने कैप्चर किया वो जीएसटीएन पोर्टल पे भेज देगा, वो ई वे बिल पोर्टल पे भेज देगा। जीएसटीएन पोर्टल पे जैसे ही भेज देगा आपका जीएसटीआर वन आपको अलग से बनाने की जरूरत नहीं है, वो ऑटो अपडेट हो जाएगा। ओके ये अच्छी बात है। और ई वे बिल की भी इंफॉर्मेशन जो है वो ऑटो अपडेट हो जाएगी। तो ये ई इनवॉइस के फायदे भी है। चलिए दोस्तों अब आते हैं ई इनवॉइस कॉन्सेप्ट पे। ई इनवॉइस का मीनिंग जो है आपको दो लाइन में सिंपल वे में लिखना है। Invoicing essentially involve reporting details of specified GST document to a government notified portal and obtaining a reference number. तो यहाँ पे ध्यान से सुनिएगा, ई इनवॉइस जो है ये ई इनवॉइस यहाँ पे गवर्नमेंट पोर्टल से आपको इनवॉइस बना के लेना है और वो गवर्नमेंट पोर्टल होता है आपका आईआरपी पोर्टल, और ये जो गवर्नमेंट पोर्टल होता है इसको आईआरपी पोर्टल कहते हैं और इस आईआरपी पोर्टल से आपको अपना इनवॉइस करवा के लेना है। नेक्स्ट, इस बार जो अमेंडमेंट हुई है आपके अटेम्प्ट के लिए, तो ई इनवॉइस की लिमिट जो है इन्होंने चेंज की है। पहले ई इनवॉइस की लिमिट ओरिजिनली 20 था, ओके मतलब, अ, यहाँ पे एक साल पहले, फिर 10 हुआ और आपको अभी अप्लीकेबल है यहाँ पे 5 करोड़ का लिमिट। मतलब अगर आपका एग्रीगेट टर्नओवर, ध्यान से सुनिएगा, अगर आपका एग्रीगेट टर्नओवर सिंस 17-18, यानी अगर 2017-18 से कभी भी, सुनिएगा, 2017-18 से कभी भी आपका अगर aggregate turnover 5 crore, now applicable limit is 5 crore, तो अगर 2017-18 से कभी भी आपका टर्नओवर 5 करोड़ से ज्यादा हो गया होगा तो वो केस में आपको करंट फाइनेंशियल ईयर में इनवॉइस बनाना पड़ेगा। ध्यान से सुनिएगा, आपको सिर्फ प्रेसिडिंग ईयर नहीं लेना है। 2017 से लेके तो जब तक आपका करंट फाइनेंशियल ईयर नहीं आता है तब तक कोई भी फाइनेंशियल ईयर में आपने 5 करोड़ क्रॉस कर दिया होगा तो आपका जो इनवॉइस लिमिट, आपको इनवॉइसिंग कंसेप्ट अप्लीकेबल हो जाएगा। मोस्ट इंपॉर्टेंट पॉइंट, अगर आप अभी चार्ट में या मेरे एक्सप्लेनेशन में या कहीं नोट्स में या आपके पुराने नोट्स में 20 करोड़ या 10 करोड़ सुनते हो तो इग्नोर कर देना और अप्लीकेबल लिमिट जो है वो आपके लिए ओके कितनी रहेगी बेटा, 5 करोड़ अप्लीकेबल होगी। डन। चलो, और इन इसको नोटिफाइड पर्सन माना जाएगा, यानी जिन्होंने ये लिमिट क्रॉस कर दी उनको नोटिफाइड पर्सन ये माना जाएगा, ठीक है। उसके बेटा बाद में यहाँ पे इनवॉइस पे आपको 64 कैरेक्टर का ओके I R N generate करना पड़ेगा। Any invoice without R R N, I R N, और आपने वो लिमिट जो क्रॉस कर दी और वो क्रॉस करने के बाद ओके आपने मतलब देखो सिर्फ प्रीवियस ईयर नहीं देखना है। अगर आ-, जैसा अभी आपका ईयर है, समझ लो, अ, एग्जाम्पल लो कि आपका करंट ईयर है 23-24, तो 23-24 में अगर इनवॉइस जरूरी है क्या, तो आपको क्या देखना है, आपको ये देखना है कि मैंने 17-18 में, 18-19 में, 19-20, 20-21, 21-22, 22-23, ओके कोई भी फाइनेंशियल ईयर में अगर मैंने 20, ओके यहाँ पे ये जो लिमिट है, सॉरी ये जो नोटिफाइड लिमिट है और ये नोटिफाइड लिमिट मैंने क्रॉस कर दी होगी किसी भी ईयर में, ओके पिछले 5-6 साल में, तो मुझे इनवॉइस ये साल कंपलसरी हो जाएगा और मुझे I R N generate करना पड़ेगा। ओके और, और ये जो है लिमिट अब अपडेट कर दो क्योंकि आपके अटेम्प्ट को ये लिमिट अप्लीकेबल है। अगर पुरानी लिमिट होगी तो स्क्रैच कर देना और आपके अटेम्प्ट को अब ये नई लिमिट अप्लीकेबल है और ये लिमिट आप अपडेट कर दीजिएगा। देख रहे हो कितनी लिमिट है, यस और नो। चलिए उसके बाद में यहाँ पे <clears throat> okay next मैं कहूँगा डॉक्यूमेंट कवर्ड इन इनवॉइस, मतलब आपको इनवॉइस पोर्टल पे क्या आप इनवॉइस अपडेट कर सकते हो, क्रेडिट नोट डेबिट नोट भी आपको अपडेट करना पड़ेगा अगर आपका turnover aggregate turnover notified limit से ज्यादा है। ई इनवॉइस आपको सिर्फ बी टू बी के केस में बनाने पड़ते हैं, जी सुनिए ध्यान से, ई इनवॉइस आपको सिर्फ बी टू बी के केस में बनाने पड़ते हैं, बी टू सी ट्रांजेक्शन में ई इनवॉइस बनाने की जरूरत नहीं है। या आ, ओके फॉर एक्सपोर्ट होगा, for the purpose of export, registered person होगा, एक्सपोर्ट भी होगा तो आपको इनवॉइस बनाने पड़ेंगे। ओके, बी टू बी और export. Now okay, non requirement of invoice very important. कहां इनवॉइस जरूरी नहीं है? बी टू सी के ट्रांजैक्शन में इनवॉइस जरूरी नहीं है। अगर ISD invoice issued by input service distributor, okay, ये कॉन्सेप्ट जो है ओके यहाँ पे फाइनल लेवल पे डिटेल में है। अगर इनवॉइस इश्यूड बाय आईएसडी होगा तो आपको इनवॉइस बनाने की जरूरत नहीं है। इंपोर्ट ऑफ गुड्स की बिल ऑफ एंट्री के केस में आपको इनवॉइस बनाने की जरूरत नहीं है, पर एक्सपोर्ट के केस में आपको बनाना पड़ेगा। उसके बाद में e invoice in case of reverse charge, ध्यान से सुनिएगा, रिवर्स चार्ज के केस में अगर नाइन फोर का रिवर्स चार्ज है, ओके, तो नाइन थ्री का रिवर्स चार्ज है, what ever it में भी आपको रिवर्स चार्ज में अगर रि-, देखो रिवर्स चार्ज में रिसिपिएंट को इनवॉइस बनाने पड़ते हैं, ओके, कुछ केस में रिसिपिएंट सेल्फ इनवॉइसिंग सिस्टम होता है, तो रिवर्स चार्ज में इनवॉइस बनेगा, लेकिन import of service, import of service होगी तो नहीं, बाकी सारे रिवर्स चार्ज में आपका इनवॉइस बनेगा। ड-, ड-, डन, ओके। उसके बाद में exemption from e invoice, okay, e invoice किसको किसको लागू नहीं होगा, ओके, ये भी इंपॉर्टेंट पढ़, पढ़ के जाना, ये भी इंपॉर्टेंट पढ़ के जाना, ओके। तो ई इनवॉइस कब कब लागू होगा? तो e invoice government department, local authority, special economic, sorry, okay, sorry, uh, इन लोगों को एग्जम्पशन है फ्रॉम ई इनवॉइस। कौन? गवर्नमेंट डिपार्टमेंट, लोकल अथॉरिटी, ये इनवॉइस नहीं बनाएंगे। Special economic zone, insurance company, banking company, FI, NBFC, ये इनवॉइस नहीं बनाएंगे। ओके, जीटीए इनवॉइस नहीं बनाएगा। ओके, उसके बाद में, अ, पैसेंजर ट्रांसपोर्ट सर्विस में बसेस वगैरह जो टिकट होंगे वो इनवॉइस नहीं बनाएंगे। और सिनेमेटोग्राफिक फिल्म में जो आपको टिकट मिलती है वो इनवॉइस, ई इनवॉइस नहीं बनाएंगे, इनको ई इनवॉइस लागू नहीं होगा। बस बेटा इतना अच्छे से पढ़ के जाना, ई इनवॉइस का मैंने सब कुछ इसमें कवर कर लिया है, इसके बाहर आपको क्वेश्चन नहीं आएगा। डन, ओके। अब आते इनवॉइस, मैं पूरा इनवॉइस के बारे में पढ़ा रहा हूँ। इनवॉइस नॉर्मल दो सौ रुपए का, उसके बाद में कॉपीज, उसके बाद में ई इनवॉइस कॉन्सेप्ट, ओके। हाँ, और एक बात कह दूं, ई इनवॉइस अगर आप जनरेट कर रहे हो पोर्टल के थ्रू तो आपको ट्रिप्लिकेट या डुप्लीकेट कॉपी नहीं बनानी पड़ेगी, ओके। अब revise invoice, okay, revise tax invoice क्या है? रिवाइज टैक्स इनवॉइस मैं आपको बता दूं कि if you liable for registration, मतलब समझ लो आज आपका एग्रीगेट टर्नओवर जो है दस लाख, बीस लाख या चालीस लाख क्रॉस हो गया है, और दस, बीस और चालीस लाख आपका एग्रीगेट टर्नओवर क्रॉस होने के बाद you are liable for registration, या फिर सेक्शन ट्वेंटी फोर में आप मैंडेटरी रजिस्ट्रेशन में आ गए। मैंडेटरी रजिस्ट्रेशन में आ गए मतलब आपने इंटरस्टेट आउटवर्ड सप्लाई कर दिया, आपने यहाँ पे सीटीपी, एनआरटीपी या reverse charge whatever it में भी, तो आपने जो है ओके मैंडेटरी रजिस्ट्रेशन में आ गए, तो वो केस में ओके आज अगर आप लायबल होते हो तो लॉ क्या कहता है? लॉ ये कहता है कि तीस दिन में आपने अप्लाई कर देना चाहिए, और जब आप अप्लाई करोगे उसके बाद आरपी, आरसी आएगी। तो देखो आज मैं लायबल हो गया, मतलब आज से मेरे को जीएसटी लायबिलिटी आ जाएगी, मतलब क्या? मतलब आज से मुझे कस्टमर को जीएसटी पास ऑन करना पड़ेगा, लेकिन मैं अप्लाई करूंगा, अप्लाई करने के बाद आरसी आएगी, तो आरसी आने के बाद ही मैं इनवॉइस दे सकता हूं। तो ऐसे सिचुएशन में जिस दिन मैं लायबल हुआ, जिस दिन मैं लायबल हुआ वहां से जब तक मेरी आरसी नहीं आती है तो वो पीरियड में मैं, आ, टैक्स इनवॉइस दे नहीं सकता। क्यों नहीं दे सकता टैक्स इनवॉइस? क्यों? क्योंकि वो पीरियड में मेरे पास जीएसटी नहीं है, मेरा जीएसटी नंबर नहीं है। तो वो पीरियड में ध्यान से सुनिएगा, ध्यान से सुनिएगा, वो पीरियड में मैं अपने नॉर्मल जो इनवॉइस है वो दे सकता हूं। लेकिन जैसे ही मेरी आरसी आ गई, जैसे ही मेरी आरसी आ गई तो इस पीरियड के B to B invoices, I repeat B to B invoices, each invoice मुझे ओके आरसी आने के बाद उसके आगे एक महीने में ये पुराने इनवॉइस जो जब से मैं लायबल हुआ, जब से मैं लायबल हुआ ये पुराने इनवॉइस जो है आपको ओके रिवाइज करके देने पड़ेंगे। जब भी रिवाइज कंसेप्ट, रिवाइज इनवॉइस का शॉर्ट नोट पूछा तो ये सिंपली मत लिखना कि जस्ट इनवॉइस रिवाइज कर दिया तो उसे रिवाइज इनवॉइस बोलेंगे, ओके उसे रिवाइज इनवॉइस बोलेंगे, ऐसा नहीं है। रिवाइज इनवॉइस मतलब क्या कि जिस दिन आरसी आई तो ये जब मैं लायबल हुआ वहां से आरसी तक के इनवॉइस मुझे आगे के एक महीने में, आगे के एक महीने में ये सारे इनवॉइस कस्टमर को यहां पे रिवाइज करके देने पड़ेंगे। तो देखिए वो क्या कहते हैं, revise from effective date of registration till the date of issuance of RC within one month from the date of issuance of RC. Consolidated revised tax invoice. Registered person may issue consolidated revised tax, uh, revised tax invoice in respect of all taxable supply made to a recipient who is not registered. Who is not registered मतलब क्या कि जो B to C transaction है, B to C transaction के केस में वो कंसोलिडेटेड इनवॉइस, uh, इशू कर सकता है। और in case of interstate supply where value of supply does not exceeds two lakhs fifty thousand to an unregistered person. थोड़ा चार्ट में इसको अच्छे समझते हैं, रिवाइज चार्ट में अच्छे समझते हैं। रिवाइज टैक्स इनवॉइस, अगर ट्रांजैक्शन बी टू बी है वो इंट्रा हो या इंटर हो, कम ऑन, अगर ट्रांजैक्शन बी टू बी है और वो इंट्रा हो या इंटर हो, ओके, आपको हर इनवॉइस जो वो पीरियड का है जब से आप लायबल थे टिल the RC, her invoice आपको रिवाइज करके देना है, ईच इनवॉइस रिवाइज करके देना है। बी टू सी होगा तो बी टू सी होगा, अगर आपने अनरजिस्टर्ड को दिया होगा, इंट्रा स्टेट होगा तो हर इनवॉइस रिवाइज करने की जरूरत नहीं है। उस पीरियड में आपने जितने भी ओके, इन, अ, सेल किया होगा, ज-, कब से, जब आप लायबल हुए टिल, टिल जीएसटी, उस पीरियड का कंसोलिडेटेड इनवॉइस भी बनाया तो भी चलेगा। ओके, मतलब सारे ट्रांजैक्शन का समझ लो, ओके, ट्वेल्व रेट, 12% रेट वाला जितने भी गुड्स बेचे उसका एक इनवॉइस, उसके बाद में ओके 5% वाला जितने भी गुड्स बेचे उसके इनवॉइस, तो आपने कंसोलिडेटेड रिवाइज इनवॉइस बनाया तो भी चलेगा, ठीक है। <clears throat> लेकिन अगर आपने बी टू सी ट्रांजेक्शन किया होगा तो वो केस में इंटरस्टेट किया होगा तो सप्लाई अप टू 2.5 लैक्स होगा इंटरस्टेट में, तो वो केस में कंसोलिडेटेड टैक्स इनवॉइस चलते हैं। लेकिन आपकी सप्लाई की वैल्यू, आपकी सप्लाई की वैल्यू अगर 2.5 लाख से ज्यादा होगी कोई पर्टिकुलर स्टेट में, ओके, कोई पर्टिकुलर स्टेट में, जैसे मैंने गुजरात में बेचा माल और गुजरात में ही मेरी सप्लाई की वैल्यू ओके 2.5 के ज़्यादा है, तो फिर मुझे ईच इनवॉइस रिवाइज करना पड़ेगा क्योंकि उस इनवॉइस की वैल्यू 2.5 लाख से ज़्यादा है। ओके, आरसी मतलब रजिस्ट्रेशन सर्टिफिकेट ना लायक हो। ओके, रिवीजन कर रहे हो आप, वो भी रैपिड रिवीजन कर रहे हो। ओके, नेक्स्ट बेटा बिल ऑफ सप्लाई, ये हमने देखला, देख लिया रिवाइज इनवॉइस, एग्जाम के लिए इंपॉर्टेंट, इस पे एग्जाम में क्वेश्चन आ सकता है रिवाइज इनवॉइस पे। ओके बेटा देखो, रजिस्ट्रेशन, इनवॉइस और रिटर्न, ये चैप्टर के मार्क्स मत छोड़ना, बहुत ईजी चैप्टर है और अभी आप मेरे साथ रिवाइज कर रहे हो। अच्छे समझ में आ रहा है मुझे बताइए, अच्छे समझ में आ रहा है यस और नो? बोलो, अच्छे से समझ में आ रहा है यस और नो? सभी मेरे साथ इन्वॉल्व हो जाए। ओके यस सर, बहुत अच्छे से समझ में आ रहा है। और क्या नालायक को अटेंडेंस नहीं लगाई? अटेंडेंस लगाओ जो भी कनेक्टेड है, लाइक करके। वेरी गुड। चलिए अब, अ, बिल ऑफ सप्लाई, ये भी इंपॉर्टेंट। बिल ऑफ सप्लाई कब देना पड़ता है, ये भी इंपॉर्टेंट, ठीक है। एक होता है टैक्स इनवॉइस और एक होता है bill of supply. Bill of supply आपको तीन केसेस में देना है। ओके, अगर आपका सप्लाई एग्जम्प्ट है, एग्जम्प्ट इंक्लूड्स नील रेट, अगर आपका सप्लाई एग्जम्प्ट है या नील रेट है गुड्स और सर्विस का, तो वहाँ बिल ऑफ सप्लाई देना है। अगर आप कंपोजिशन स्कीम में हैं, अगर आप कंपोजिशन स्कीम में हैं तो वहाँ आपको बिल ऑफ सप्लाई देना है। ख्याल रहे, ऐसा कि ऐसा सप्लाई जिसमें जीएसटी नहीं लगाना है, एग्जम्प्ट या कंपोजिशन स्कीम, तो वह बिल ऑफ सप्लाई देना है। अब क्या स्टूडेंट यहाँ मिस्टेक क्या करते हैं, स्टूडेंट ये सब सोचते हैं कि भाई कंपोजिशन स्कीम में बिल ऑफ सप्लाई आता है। नहीं भाई नहीं, कंपोजिशन स्कीम में नहीं। बिल ऑफ सप्लाई आपका अगर एग्जम्प्ट सप्लाई भी होगा तो भी आपको बिल ऑफ सप्लाई देना है। उसके बाद में एक्सपोर्ट इनवॉइस, उसके बारे में भी देख लेते हैं। अगर आप एक्सपोर्ट करते हो तो एक्सपोर्ट के केस में आपको दो चीजें लिखनी पड़ती है, और वो कौन सी दो चीजें लिखनी पड़ती है? Okay, supply mean for export, supply to SEZ, supply to SEZ developer, okay, या ऑथराइज ऑपरेशन, मतलब आपको, अ, आपको ऐसा इनवॉइस पे लिखना पड़ता है कि ये सप्लाई एक्सपोर्ट के लिए या एसईजेड के लिए, एसईजेड डेवलपर के लिए, okay, on payment of integrated tax, आप उसके ऊपर आईजीएसटी दे रहे हो, या फिर ओके ये जो सप्लाई कर रहे हो अंडर बॉन्ड, ओके, तो आपको अंडर बॉन्ड या लेटर ऑफ अंडरटेकिंग देना पड़ता है। ओके, अगर, आ, यहाँ पे cafinal के स्टूडेंट देख रहे होगे तो ये विथ पेमेंट ऑफ आईजीएसटी और विथ बॉन्ड हमने बहुत डिटेल में देखा था under IGST act. Okay, inter में आईजीएसटी एक्ट नहीं है पर फाइनल लेवल पे आईजीएसटी एक्ट जो है, ओके, उसमें हमने यहाँ पे बहुत डिटेल में देखा है इस बात को। यस और नो, क्लियर? ओके, उसके बाद में कुछ एडिशनल डिटेल आपको एक्सपोर्ट इनवॉइस में देनी पड़ती है, जैसे name and address of recipient, क्योंकि वो अदर कंट्री का है, address of delivery, name of country, कौन से कंट्री में जा रहा है, वो आपको यहाँ पे डिटेल्स देनी पड़ती है।
अब लास्ट वाला पार्ट भी एमसीक्यू क्वेश्चन में आ सकता है, और लास्ट वाला पार्ट क्या एमसीक्यू क्वेश्चन में आएगा कि अगर बंदा टैक्सेबल और एग्जाम दोनों सप्लाई कर रहा है, जैसे मेरी किराना शॉप है, किराना शॉप में आपने 50 आइटम्स लिए मेरे से, या आप बिग बाजार में आए और बिग बाजार से आपने 50 आइटम्स लिए, अब इसमें कुछ आइटम्स जो है वो एग्जाम्प्ट है, कुछ टैक्सेबल है, तो क्या मैं एग्जाम के अलग बनाऊं, टैक्सेबल के अलग बनाऊं? क्यों? क्योंकि एग्जाम को बिल ऑफ सप्लाई देना पड़ता है और टैक्सेबल को टैक्स इनवॉइस देना पड़ता है, तो क्या मैं अलग अलग बनाऊं? नहीं, आप कंबाइंड बिल बना सकते हो और पर उसका नाम होगा, टाइटल होगा invoice cum bill of supply, यानी आप ऊपर टाइटल दे दो invoice cum bill of supply, जिसमें ओके एग्जाम आइटम और टैक्सेबल आइटम दोनों के एक ही बिल में दिया तो भी चलेगा, लेकिन आपको टाइटल देना पड़ेगा invoice cum bill of supply. ठीक है, तो ये देखा हमने इनवॉइस से रिलेटेड सारे कॉन्सेप्ट एक ही पेज में। नॉर्मली इनवॉइस कैसे देना चाहिए, 200 का इनवॉइस कैसा होना चाहिए, ई इनवॉइस कैसे होना चाहिए, रिवाइज इनवॉइस कैसे होना चाहिए, बिल ऑफ सप्लाई कैसे होना चाहिए, एक्सपोर्ट इनवॉइस कैसे होना चाहिए, कंबाइन एग्जाम टैक्सेबल होगा तो आपका इनवॉइस कैसे होना चाहिए। और क्या चाहिए यार, मैंने सब तो कवर कर लिया यहाँ पे। देखो फटाफट यहाँ पे, और अब या, नीचे आ जाओ, ई इनवॉइस, ई इनवॉइस की प्रोसेस हमने देखी। ओके, अब एच एस एन, एच एस एन एक कोड होता है जो गुड्स को दिया जाता है, एच एस एन कोड। तो यहाँ पे हम्म, अब ये देख लो, एच एस एन कोड आपको अपने इनवॉइस में कब देना पड़ता है, इंपॉर्टेंट, इसके ऊपर एमसीक्यू क्वेश्चन आ सकता है। एच एस एन कोड आपको इनवॉइस में कब देना पड़ता है, ठीक है। ओके, ये देखो, सब अगर आपका सप्लाई बी टू सी होगा और बी टू बी होगा, तो अगर आपका सप्लाई बी टू बी होगा तो आपको mandatorily to mention H S N in invoice, invoice में एच एस एन देना ही पड़ेगा, अब मैंडेटरी हो गया। अगर ट्रांजैक्शन बी टू बी होगा तो आपको एच एस एन देना ही पड़ेगा। अब इसमें भी क्या है, if aggregate turnover of preceding financial year up to 5 C R होगा तो 4 डिजिट का एच एस एन देना है, और अगर एग्रीगेट टर्नओवर आपका प्रीसीडिंग फाइनेंशियल ईयर में मोर देन 5 सी आर होगा तो आपको 6 डिजिट का एच एस एन देना है, 6 डिजिट का एच एस एन देना है। क्लियर, यस और नो? ओके, पहली बात तो अगर ट्रांजैक्शन बी टू बी होगा तो आपको एच एस एन अब इनवॉइस में मेंशन करना ही पड़ेगा, वो प्रोडक्ट कोड होता है। ओके, बस 4 डिजिट का देना है या 6 डिजिट का देना है, तो यहाँ आपको आपका एग्रीगेट टर्नओवर प्रीसीडिंग फाइनेंशियल ईयर में क्या है उसके बेस पर ट्रांजैक्शन बी टू सी होगा। If aggregate turnover of supply in preceding financial year is up to 5 CR तो एच एस एन देने की जरूरत नहीं है, पर मोर देन 5 सी आर होगा पिछले साल में आपका एग्रीगेट टर्नओवर तो आपको ओके एक मिनट, यहाँ गड़बड़ होगी बेटा। यहाँ पे need to mention HSN of 6 digit, यहाँ ऐसा चाहिए, नो नहीं चाहिए। If aggregate turnover of preceding financial is more than 5 CR, need to mention HSN of 6 digit, ठीक है, 6 डिजिट का हुआ, गलती से नो आया है, वो स्क्रैच कर देना। ओके, तो ये केस में हमने एचएसएन देखा। चलो वाउचर, वाउचर में आ जाते हैं, यहाँ पे वाउचर्स में आ जाते हैं। अब देखो हमारे इनवॉइस के रिलेटेड सारी चीजें हो गई। ये पूरा इनवॉइस था, टैक्स इनवॉइस, अलग-अलग टाइप के इनवॉइसेस, इनवॉइस कैसे जनरेट होगा, इनवॉइस में एचएसएन कैसे होगा, इनवॉइस में क्यूआर कोड कब होगा, ये सब कुछ हमने देख लिया, ठीक है, ये सब कुछ हमने देखा। आपके चार्ट में 50 होगा तो 20 कर देना, अभी बार-बार मत पूछो यार। ओके, आपके चार्ट में 50 होगा तो ये 20 सीआर कर देना। ई इनवॉइस अब 50 पे नहीं 20 पे हो गया आपके अटेम्प्ट के लिए, ठीक है, तो 50 होगा तो 20 कर देना इसको, ठीक है। चलिए चलिए अब आते हैं बेटा वाउचर्स पे। वाउचर भी एक फॉर्मेलिटी है जो जीएसटी में दी गई है। तीन टाइप के आपके वाउचर होते हैं, तीनों भी बहुत इंपॉर्टेंट है, क्वेश्चन आ सकता है, तीनों भी बहुत इंपॉर्टेंट है, क्वेश्चन आ सकता है। पहला लेता हूं आपका रिसीव वाउचर। रिसीव वाउचर मतलब एडवांस। देखिए जब आपको एडवांस मिलता है तो वो सप्लाई माना जाता है, और टाइम ऑफ सप्लाई के हिसाब से अगर आपको एडवांस गुड्स का मिलता है तो जीएसटी देने की जरूरत नहीं है, क्योंकि नोटिफिकेशन 66/2017 आ जाता है। और नोटिफिकेशन 66/2017 कहता है कि अगर सप्लाई ऑफ गुड्स है तो एडवांस पे जीएसटी नहीं देना पड़ेगा, इनवॉइस पे ही देना पड़ेगा या लास्ट डेट ऑफ इनवॉइस पे ही देना पड़ेगा। इवन दो एडवांस पे जीएसटी नहीं होगा, लेकिन आपको गुड्स का एडवांस मिले या सर्विस का एडवांस मिले, आपको उसका एक कवरिंग डॉक्यूमेंट देना पड़ता है एज पर जीएसटी लॉ। और वो कवरिंग डॉक्यूमेंट आपको देना पड़ता है क्या बेटा, तो वो है रिसीव वाउचर।
दूसरी बात सर्विस है, तो सर्विस पे तो एडवांस पे भी जीएसटी आता है, तो उसका कवरिंग वाउचर होना ही जरूरी है। तो इन सिंपल वर्ड गुड्स हो या सर्विस हो, आपको रिसीव वाउचर देने पड़ेंगे। और एडवांस, ये स्पेशली जब एडवांस मिलता है, ओके, वो एडवांस के केस में देने पड़ते हैं। Now very very important, इसके ऊपर अगेन एमसीक्यू क्वेश्चन आ सकता है। क्या अगर जब आपको एडवांस मिल रहा है और रेट ऑफ टैक्स या nature of supply is not determinable, समझ लो ओके किसी के यहाँ शादी है और मेरी किराना शॉप है, और मेरी किराना शॉप है, उसने मेरे पास आया कि सर हमारे यहाँ एक इवेंट है, शादी है, आपके यहाँ से पाँच लाख का माल खरीदना है। मैंने कहा अच्छी बात है, पाँच लाख का माल वो खरीदने वाला है। उसने कहा कि यार मेरे यहाँ से दो तीन बंदे आएंगे, उनको रोकना मत, वो, वो जो भी जरूरत होगी वो दे देना उनको। ओके, ये पाँच लाख रुपए का माल, और उसने मेरे को तीन लाख रुपए का एडवांस दे दिया। अब वो तीन लाख, लेकिन वो जो है मेरे यहाँ से कोई एक दो आइटम नहीं ले जाने वाला है, मेरे यहाँ से दस आइटम लेके जाने वाला है। दस आइटम में अलग अलग रेट के हैं, कोई टैक्स, कोई यहाँ पे पाँच परसेंट है, कोई बारह परसेंट है, लेकिन उसने मुझे एक लमसम एडवांस दे दिया। अब चलो ये गुड्स का इसलिए जीएसटी नहीं आएगा, सर्विस का ले देते हैं भाई। तो मेरी कैटरिंग सर्विस है, ओके, प्लस मैं शादी के लिए यूटेंसिल्स भी और अलग अलग इक्विपमेंट रेंट पे देता हूँ। तो अब क्या हुआ कि अब मैं कैटरिंग भी देता हूँ, यूटेंसिल भी रेंट पे देता हूँ, डेकोरेशन सर्विस भी देता हूँ। ओके, तो उसने मेरे पा-, पाँच लाख रुपए, पाँच लाख रुपए एडवा-, पाँच लाख रुपए का कॉन्ट्रैक्ट किया, उसमें से दो लाख रुपए मुझे दे दिए। पर ये दो लाख रुपए में कैटरिंग का क्या, डेकोरेशन का क्या, इसका क्या, मुझे नहीं पता कि, कि, क्या, किसका कितना दिया, लमसम दो लाख रुपए दे दिए। तो जब आपको एडवांस मिलता है और एडवांस में आप मल्टीपल सर्विसेज दे रहे हो, ओके, मल्टीपल गुड्स दे रहे हो, पर गुड्स के केस में एडवांस का इंपॉर्टेंस ही नहीं है क्योंकि टीओएस आता नहीं, इसलिए मैं गुड्स का एग्जांपल लेके कोई फायदा भी नहीं है। मैं एग्जांपल जो लूंगा तो बेटा यहाँ पे सर्विस का ही लूंगा, ओके, एग्जांपल लूंगा तो सर्विस का ही लूंगा। तो अब ऐसे सिचुएशन में यहाँ पे जो है सर्विस जो है, मैं सर्विस ओके मल्टीपल सर्विस दे रहा हूँ और एडवांस लमसम आया है, मुझे नहीं पता कि क्या रेट लगाऊं क्योंकि अलग-अलग रेट है, मुझे नहीं पता यहाँ पे कि मेरा नेचर क्या होगा, मेरा नेचर ऑफ सप्लाई इंट्रा होगा या इंटरस्टेट होगा, कुछ भी नहीं पता। तो लॉ क्या कहता है, जब आपको कुछ नहीं पता तो हम आएंगे, वो कहते हैं कि अगर रेट नहीं पता, एडवांस मिला और कौन सा रेट लगाना नहीं पता, तो आप फ्लैट एटीन परसेंट से एडवांस पर टैक्स लगा दो, फ्लैट एटीन परसेंट से बात खत्म, ओके, बात खत्म। और आपको नेचर नहीं पता तो सबको इंटरस्टेट बोल दो, सबको इंटरस्टेट बोल दो, ओके। इसमें अनड्यू हार्डशिप होती है, कैसे होती है मैं उसके लिए डिस्कस नहीं करूंगा, बस आप दो लाइन याद रखना। जब भी एडवांस पता, मिल रहा है, रेट नहीं पता तो फ्लैट एटीन परसेंट से लगा दो, और अगर नेचर नहीं पता तो आप इंटरस्टेट उसको ट्रीट कर दो, that's all, that's all. ये था regarding to receive voucher. Second आपको सवाल आता है रिफंड वाउचर। ये रिफंड वाउचर कौन से, very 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 important for exam. भाई पहले मैं डायग्राम में समझा देता हूं।
ओके, पहले मैं डायग्राम में समझा देता हूँ कि सप्लायर है और रिसिपिएंट है। सप्लायर को एडवांस मिला, स्टेप नंबर वन, उसको एडवांस मिला। ओके, एडवांस का उसने रिसीव वाउचर दिया, स्टेप नंबर टू। लेकिन एडवांस मिला, रिसीव वाउचर भी दिया, लेकिन भाई ओके मेरी बैच है, मैंने बैच अनाउंस किया, मुझे एक लाख रुपए फीस एडवांस में मिल गई प्लस जीएसटी एक लाख अठारह हजार रुपए मिल गया। अब सर्विस है और सर्विस है, एडवांस मिला है मुझे, तो ये एडवांस का मुझे टैक्स गवर्नमेंट को देना पड़ता है, ये एडवांस का टैक्स मुझे गवर्नमेंट को देना पड़ता है, ठीक है। पर ना मैंने सप्लाई किया ना मैंने इनवॉइस दिया, मतलब मेरा बैच कैंसिल हो गया, सप्लाई भी नहीं किया, इनवॉइस भी नहीं दिया, सिर्फ रिसीव वाउचर दिया है और मेरा कॉन्ट्रैक्ट कैंसिल हो जाता है। तो गवर्नमेंट कहती है कि सप्लायर जब पैसा स्टूडेंट को वापस करेगा तो उसका एक रिफंड वाउचर बनाएगा और रिफंड वाउचर में जो उसने फीस ली एक लाख अठारह हजार रुपए, वो पूरा रिफंड करके उसका वाउचर बनाएगा। इसका फायदा क्या? इसका फायदा है कि रिफंड वाउचर जो मंथ में आपने बनाया वो मंथ में जो ऑलरेडी एडवांस पे जीएसटी दिया होगा वो जीएसटी का आपको एडजस्टमेंट मिल जाता है in the month of refund voucher. मतलब रिफंड वाउचर के केस में ओके सॉरी एडजस्टमेंट मतलब आपको रिफंड वाउचर का उतना क्रेडिट आपको रिफंड दे दिया जाता है, जीएसटी का क्रेडिट भी नहीं, सीधा सीधा आपको रिफंड दे दिया जाता है। रिफंड वाउचर का आपको गवर्नमेंट रिफंड दे देती है क्योंकि आपने एडवांस पे जीएसटी दिया हुआ है। एक बार फिर से एडवांस मिला, मैंने उसको रिसीव वाउचर दिया, सप्लाई कैंसिल हो गया, सप्लाई कैंसिल हो गया और इनवॉइस भी यहाँ पे नहीं दिया गया, तो उसका रिफंड वाउचर बनेगा और रिफंड वाउचर देके मैं गवर्नमेंट से उसका रिफंड ले लूँगा, रिफंड ले लूँगा। तो देखो यहाँ पे ओके स्टेप देखना, when receipt of advance payment received, जिसका रिसीव वाउचर दे दिया गया है और मैंने दोनों इवेंट सप्लाई भी नहीं किया एंड एंड मैंने उसका इनवॉइस भी नहीं दिया, तो मैं उसका रिफंड वाउचर दूँगा। इसमें क्लैरिफिकेशन है जो मैंने चार्ट फॉर्म में ले लिया है। When to issue refund voucher, refund voucher कब देना चाहिए? पहला, supply is made but no invoice is given, but supply कर दिया है, सप्लाई कर दिया है तो ये केस में रिफंड वाउचर नहीं जाएगा और वो केस में जीएसटी आएगा। जब दोनों चीजें नहीं होगी, दोनों नहीं होगी मतलब सप्लाई भी नहीं किया और इनवॉइस भी नहीं दिया, तो फिर रिफंड वाउचर आता है। पर आपने सप्लाई कर दिया और इनवॉइस नहीं भी दिया होगा पर सप्लाई कर दिया तो रिफंड वाउचर नहीं जाएगा, मतलब आपको कोई बेनिफिट मिलने वाला नहीं है। Invoice is made but no supply is done, invoice दे दिया तो रिफंड वाउचर भी नहीं जाएगा। हाँ, ये केस में आप आगे क्रेडिट नोट कंसेप्ट में पढ़ा होगा, क्रेडिट नोट इशू कर सकते हो, ये केस में आप क्रेडिट नोट इशू कर सकते हो पर रिफंड वाउचर नहीं दे सकते हो। अगर इनवॉइस दे दिया और सप्लाई नहीं किया तो रिफंड वाउचर नहीं जाएगा, उसकी क्रेडिट नोट जा सकती है। Third, supply is not made and also invoice is not issued, दोनों कंडीशन, सप्लाई भी नहीं किया और इनवॉइस भी नहीं दिया तो फिर वो रिफंड वाउचर दोगे। और आपने जो एडवांस पे जीएसटी दिया है, ओके, आपने जो एडवांस पे जीएसटी दिया है उसका आपको रिफंड गवर्नमेंट दे देगी। ओके, ये बहुत अच्छा एनालिसिस है कि रिफंड वाउचर कब जाएगा। ये समझाया नहीं समझा बताइए बेटा, बोलो फटाफट, समझाया नहीं समझा?
मतलब दोनों इवेंट होना जरूरी है रिफंड वाउचर के लिए। आपने सप्लाई भी नहीं किया और टैक्स इनवॉइस भी नहीं दिया। समझा है नहीं समझा फटाफट बताओ, समझा है नहीं समझा फटाफट बताओ। हम्म, अब आ जाइए आप तीसरे पेमेंट वाउचर, पेमेंट चालान कहो या पेमेंट वाउचर कहो। देखो अब थोड़ा कॉन्सेप्ट को याद रखना, सप्लायर है और रिसिपिएंट है और आपका सप्लायर रिवर्स चार्ज में है। ओके, आपका सप्लायर रिवर्स चार्ज में, आरसीएम में है। ओके, I repeat, supplier और रिसिपिएंट और आपका सप्लायर रिवर्स चार्ज में है। डन, सॉरी बेटा। ओके, आपका सप्लायर रिवर्स चार्ज में है, तो ऐसे केस में रिसिपिएंट को टैक्स देना है। अब लॉ क्या कहता है? अब लॉ ये कहता है, यहां ध्यान से सुनो, अगर सप्लायर रजिस्टर्ड होगा, दो ऑप्शन है यहां पे, ठीक है, अगर सप्लायर रजिस्टर्ड है और सप्लायर अनरजिस्टर्ड है, इवन दो सप्लायर रजिस्टर्ड होगा, लेकिन अगर आपका सप्लायर रिवर्स चार्ज में, फिर वो जीटीए सर्विस हो, स्पॉन्सरशिप सर्विस हो, लीगल सर्विस हो, वो बॉडी कॉर्पोरेट हो, गवर्नमेंट हो, what it may be, अगर सप्लायर रजिस्टर्ड होगा और सप्लायर रिवर्स चार्ज में नोटिफाइड है तो उसका टैक्स तो रिसिपिएंट ही देगा, नो डाउट रिसिपिएंट ही देगा। लेकिन रजिस्टर्ड होगा तो वो केस में सप्लायर टैक्स इनवॉइस बनाएगा, ओके, टैक्स इनवॉइस सप्लायर बनाएगा, वो अपने टैक्स इनवॉइस में आरसीएम में राइट टिक करेगा, वह इंपॉर्टेंट है ना, अगर सप्लायर रजिस्टर्ड है तो टैक्स इनवॉइस सप्लायर बनाएगा, आरसीएम पे टिक करेगा, जीएसटी कैलकुलेट करेगा, पर वो, वो गवर्नमेंट को जीएसटी नहीं देगा। ओके, वो टैक्स इनवॉइस वो बनाएगा, आरसीएम पे टिक करेगा, जीएसटी कैलकुलेट करेगा और वो उसके इनवॉइस पे रिसिपिएंट गवर्नमेंट को पे करेगा, रिसिपिएंट गवर्नमेंट को पे करेगा। और जब रिसिपिएंट गवर्नमेंट को पे करेगा, ओके, तो गवर्नमेंट को बारह हजार रुपए जीएसटी दे देगा और सप्लायर को एक लाख रुपए, समझ लो वैल्यू एक लाख रुपए है, ओके, वैल्यू इनवॉइस के एक लाख रुपए है और जीएसटी बारह हजार रुपए है, तो टैक्स इनवॉइस सप्लायर ही बनाएगा, लेकिन उसका बारह हजार रुपए जीएसटी ये देगा। और रिसिपिएंट, सुनना यहां पे, रिसिपिएंट जब उसको एक लाख की वैल्यू देगा, किसको, सप्लायर को, क्योंकि बारह हजार गवर्नमेंट को दे दिए और एक लाख उसको देना पड़ेगा, तो जब वो एक लाख की वैल्यू उसको देगा तो उसका वो पेमेंट वाउचर बनाएगा। क्यों? क्यों? क्योंकि आपका time of supply under reverse charge, याद कीजिए, time of supply under reverse charge, date of payment to supplier, कुछ याद आया, या sixty one day from the date of issue of invoice, whichever is earlier है। इसलिए आपका टीओएस का डॉक्यूमेंट क्या, तो आपका टीओएस का डॉक्यूमेंट पेमेंट वाउचर। एक बार फिर से, अगर सप्लायर रजिस्टर्ड है तो टैक्स इनवॉइस वो बनाएगा, हम गवर्नमेंट को पे करेंगे, उसको पे करेंगे और उसको पे करते वक्त पेमेंट वाउचर बनाएंगे। ये प्रोविजन है पेमेंट वाउचर। लेकिन अगर सप्लायर अनरजिस्टर्ड है, अगर सप्लायर अनरजिस्टर्ड है तो वो केस में टैक्स इनवॉइस वो नहीं बनाएगा, हम सेल्फ इनवॉइस बनाएंगे, हम सेल्फ टैक्स इनवॉइस बनाएंगे। अगर सप्लायर अनरजिस्टर्ड है तो रिसिपिएंट सेल्फ टैक्स इनवॉइस बनाएगा, उस पे जीएसटी देगा, सेल्फ टैक्स इनवॉइस तो बनाएगा ही बनाएगा, पेमेंट वाउचर भी बनाएगा at the time of payment. I repeat, अगर वो अनरजिस्टर्ड है तो इसको दो फॉर्मेलिटीज है। कौन सी दो फॉर्मेलिटी? टैक्स इनवॉइस भी बनाना पड़ेगा, जिसे सेल्फ टैक्स इनवॉइस भी कहते हैं, और गवर्नमेंट को पेमेंट भी करना पड़ेगा, और सप्लायर को पे करते वक्त उसको पेमेंट वाउचर भी बनाना पड़ेगा। I hope you understood, I hope you understood. अब क्लियर हो गया होगा आपको। यस और नो? यस और नो, जोर से बोलो। वेरी गुड, वेरी गुड। मैं तब तक पानी पी लेता हूं, बताइए। वन लाख बेटा वैल्यू है ना, सप्लायर ने मुझे बिल दिया, वैल्यू है एक लाख, जीएसटी है बारह हजार, ठीक है। रिवर्स चार्ज में इसलिए बारह हजार का जीएसटी मुझे गवर्नमेंट को देना है, बारह हजार का जीएसटी मुझे गवर्नमेंट को देना है, और एक लाख उसको देना है ना भाई, बिल है ना उसका एक लाख का। तो एक लाख जब मैं उसको दूंगा तब मुझे एक, एक कवरिंग डॉक्यूमेंट बनाना पड़ेगा जिसे पेमेंट वाउचर कहते हैं, क्योंकि इस पर मेरा टीओएस है, ठीक है। तो पेमेंट वाउचर तो आपको वो रजिस्टर्ड हो या अनरजिस्टर्ड, थोड़ा सिंप्लीफाई कर देता हूं। पेमेंट वाउचर वो रजिस्टर्ड हो या अनरजिस्टर्ड हो, पेमेंट वाउचर तो आपको बनाने ही पड़ते हैं, क्योंकि आप जब पेमेंट करते हो तब रिवर्स चार्ज के टीओएस आता है। लेकिन सेल्फ टैक्स इनवॉइस रिसिपिएंट को कब बनाना पड़ता है उसका? अगर वो रजिस्टर्ड होगा तो फिर रिसिपिएंट इनवॉइस नहीं बनाएगा, सप्लायर बनाएगा, <clears throat> supplier बनाएगा। और अगर वो अनरजिस्टर्ड होगा तो इस ट्रांजैक्शन का टैक्स इनवॉइस रिसिपिएंट बनाएगा। बस इससे ज्यादा मैं रिवाइज नहीं कर सकता हूं। अब आप ध्यान से पढ़ो, ओके, जो भी आपको यहां पे पढ़ना है। अब भाई आप आ जाओ क्रेडिट नोट और डेबिट नोट में। अब आ जाओ क्रेडिट नोट और डेबिट नोट में। Very very important concept, exam में इसके ऊपर क्वेश्चन आने के चांसेस है। ओके, क्रेडिट नोट क्या होता है देखिए, और ये आप इग्नोर कर देते हो, ध्यान से सुनना। क्रेडिट नोट डेबिट नोट ये एंसिलरी डॉक्यूमेंट है। जब भी कुछ गलतियां ओरिजिनल इनवॉइस में हो जाती है तो उस गलती को सुधारने के लिए, ओके, ऐसा मत, मतलब जीएसटी लॉ कहता है ओके, जीएसटी लॉ ये कहता है कि अब आपने इनवॉइस में कुछ गड़बड़ कर दी तो ऐसा मत करना कि इनवॉइस फाड़ दिया फिर नया इनवॉइस दे दिया, ये पुरानी बातें भूल जाओ। एक बार आपने इनवॉइस जनरेट कर दिया सो कर दिया, दैट्स ऑल, वो जीएसटीआर वन में अपडेट हो जाएगा। अब उस इनवॉइस में आपको अगर ये तीन गलतियां दिखती है तो वो एडजस्ट होगी क्रेडिट नोट से या एडजस्ट होगी डेबिट नोट से। अब यानी ये एंसिलरी डॉक्यूमेंट से ही एडजस्ट की जाएगी। अब क्रेडिट नोट और डेबिट नोट क्या, अब देखो, one or more tax invoices for taxable value और tax charge in that tax invoice is found to exceed in taxable value. समझ लो आप मेरे कस्टमर हो, एग्जाम्पल के तौर पे, एग्जाम्पल के तौर पे कोई भी एक नाम लेते हैं, विनायक ले लो। विनायक मेरा कस्टमर है, ओके, मैं सप्लायर हूं। <clears throat> इसको मैंने पिछले आठ महीने में दस इनवॉइस दिए, वन और मोर टैक्स इनवॉइस दिए, पर दस इनवॉइस में एक दिया होगा या एक से ज्यादा दिया होगा, और वो सारे दस इनवॉइस में मैंने एक गलती कर दी। एक्चुअली इसको जो मैंने सप्लाई किया वो ट्वेल्व परसेंट जीएसटी का था, ओके, पर मैंने गलती से एटीन परसेंट जीएसटी लगा दिया, यानी ओके ज्यादा ज्यादा टैक्स लगा दिया, टैक्सेबल वैल्यू या tax charge in that tax invoice. जो मैंने इसको दस इनवॉइस दिए थे उसमें मैंने टैक्स, टैक्स पेबल ज्यादा बता दिया। ओके, जब मेरे ख्याल में आया कि अरे ये तो गलती हो गई, मैंने तो ज्यादा टैक्स लगा दिया, तो ऐसे सिचुएशन में ओके मैं इसको एक क्रेडिट नोट दूंगा कि ठीक है यार, ओके तेरे को मैंने अठारह परसेंट का जीएसटी लगाया, मैंने अठारह लगाया पर कितना लगाना चाहिए था, बारह लगाना चाहिए था, यानी ये जो डिफरेंस आया सिक्स परसेंट का, तो वन और मोर सभी टैक्स इनवॉइस की एक ही क्रेडिट नोट बनाऊंगा, उस क्रेडिट नोट में सारे इनवॉइस नंबर दे दूंगा और छह परसेंट का जो डिफरेंस आता है उसको उतना ओके उसके अकाउंट को क्रेडिट कर दूंगा, क्योंकि वो मेरा कस्टमर था, मैंने डेबिट, तो उसके अकाउंट को क्रेडिट करके नोट दे दूंगा, उसको कहते हैं क्रेडिट नोट। इसका मुझे क्या फायदा होगा? मुझे ये फायदा होगा कि अगर मैंने क्रेडिट नोट दी होगी छह परसेंट के टैक्स की, तो ये क्रेडिट नोट जिस मंथ में दी होगी उस मंथ की आउटपुट टैक्स लायबिलिटी मेरी कम हो जाती है। मतलब मैं अपने रिटर्न में दे सकता हूं कि मैंने इतने अमाउंट की क्रेडिट नोट कस्टमर को भेजी है, तो कस्टमर को अगर मैंने क्रेडिट नोट भेजी होगी तो मुझे उतना टैक्स कम पे करना पड़ता है उस मंथ में। जैसे आपको वैल्यू ऑफ सप्लाई में डिस्काउंट याद आ रहा होगा, पोस्ट सप्लाई डिस्काउंट होगा, पोस्ट सप्लाई डिस्काउंट होगा तो मुझे उसकी क्रेडिट नोट भेजनी पड़ती है, रिसिपिएंट को उसका आईटीसी रिवर्स करना पड़ता है अगर लिया होगा तो, और मैंने जो क्रेडिट नोट भेजी ओके क्योंकि मैंने वैल्यू, अ, ज्यादा लगा दी थी, अब कम करना है, तो वो सिचुएशन में मुझे उसका बेनिफिट मिल जाता है। तो दो बातें समझो यहाँ पे, अगर आपने ओरिजिनल इनवॉइस में वैल्यू ज्यादा लगा दी या आपने ओरिजिनल इनवॉइस में रेट ज्यादा लगा दिए और उसको कम करने हैं और टैक्स एडजस्ट करना है, तो पहली सिचुएशन वो कि आप उसका क्रेडिट नोट इशू कर सकते हो, और जिस मंथ में क्रेडिट नोट इशू की उस मंथ में आप टैक्स के एडजस्टमेंट ले सकते हो। पहली केस हुई। दूसरा, आप क्रेडिट नोट का भी इशू कर सकते हो। When goods are supplied are return by recipient, मतलब गुड्स <clears throat> आपने जो सप्लाई किया है वो गुड्स सेल्स रिटर्न हो गया, सुनो सुनो, सेल्स रिटर्न हो गया, तो वो केस में अगर बेचा हुआ गुड्स वापस आ जाता है या सर्विस आपने इनवॉइस जनरेट कर दिया और इनवॉइस जनरेट करने के बाद सर्विस प्रोवाइड ही नहीं हुई, तो वो केस में आप क्रेडिट नोट इशू कर सकते हो। या goods supplied are found in deficient quantity, मतलब आपने इनवॉइस 1000 क्वांटिटी का बनाया पर पहुंची 950 क्वांटिटी, 50 क्वांटिटी पहुंची नहीं, तो 50 क्वांटिटी का मैं क्रेडिट नोट इशू कर दूंगा। अगर क्रेडिट नोट इशू कर देता हूं तो उतना ओके यहाँ पे मुझे जीएसटी का एडजस्टमेंट मिल जाता है और कस्टमर को उतना पैसा कम हो जाता है। तो ये तीन केसेस लर्न करनी पड़ेगी जहां क्रेडिट नोट इश्यू होता है। नेक्स्ट हम बात करते हैं बेटा यहाँ पे time limit, time limit of issue of credit note. देखो क्रेडिट नोट से यहाँ पे आप अपनी आउटपुट टैक्स लायबिलिटी कम करते हो। I repeat, credit note issue करने से आप अपनी ओके क्रेडिट नोट क्यों इश्यू होती है, आपको लिखना है तो लिख सकते हो। It reduces, it reduces output tax liability, output tax liability, क्योंकि आपको एडजस्टमेंट मिलती है ओके आपको आउटपुट टैक्स लायबिलिटी से। तो गवर्नमेंट कहती है जो ओके आप फाइनेंशियल ईयर की credit note same financial year में इश्यू करो। अगर कहीं कोई रीजन से आपने वो फाइनेंशियल ईयर में इनवॉइस से रिलेटेड क्रेडिट नोट इश्यू नहीं किया तो आप अगले साल के थर्टीथ डे ऑफ नवंबर, सुनिएगा क्रेडिट नोट का time limit thirtieth day of November और date of filing annual return whichever is earlier. देखो पहले जो था या सितंबर एंड था, लेकिन अब जो डेट है करंट डेट जो है आपको टाइम लिमिट लिखना है यहाँ पे थर्टीथ डे ऑफ नवंबर तक आप अगले, अगले साल के क्रेडिट नोट इशू कर सकते हो। मतलब बेटा ओके जैसे आईटीसी लेने की टाइम लिमिट वो भी थर्टीथ नवंबर कर दी गई है। क्रेडिट नोट जिससे आपका आउटपुट टैक्स कम होता है, तीन केसेस में आपने टैक्सेबल वैल्यू ज्यादा लगा दी, टैक्स रेट ज्यादा लगा दी है, सेल्स रिटर्न हो गए और goods found in deficient quantity होगा और आपको उसकी क्रेडिट नोट भेजनी है और अपनी आउटपुट टैक्स लायबिलिटी कम करनी है, तो वो सिचुएशन में आपने अगर सेम फाइनेंशियल ईयर में क्रेडिट नोट नहीं दी होगी तो आप अगले फाइनेंशियल ईयर के 30 नवंबर तक भी आप क्रेडिट नोट दे सकते हो ओके और date of filing annual return. तो ये डेट यहाँ पे थर्टीथ नवंबर आपको याद रखना है। ओके यहाँ पे नेक्स्ट लेते हैं बेटा डेबिट नोट। नेक्स्ट लेते हैं डेबिट नोट। डेबिट नोट कब इशू की जाती है कि आपने डेबिट नोट एक ही केस में इशू की जाती है और वो है कि आपने वैल्यू कम लगा दी, बाद में पता चला कि अरे यार मैंने तो इससे वारंटी चार्जेस लिए ही नहीं, मैंने तो पैकिंग चार्जेस लिए ही नहीं, मैंने कोई एक्स्ट्रा चार्जेस लेने हैं और जो एक्स्ट्रा चार्जेस मैंने नहीं लिए, या फिर आपने टैक्स रेट 18% लगाना था लेकिन आपने 12 ही लगा दिया एंड आपने कम लगा दिया, तो कस्टमर को मैंने डेबिट किया है कम अमाउंट से और मुझे एक्स्ट्रा डेबिट करना है, तो अगर मुझे एक्स्ट्रा डेबिट करना है तो उसकी जाती है डेबिट नोट, यानी टैक्सेबल वैल्यू और tax charge in that tax invoice is found to be less. मैंने जब इनवॉइस दिए तो मैंने वैल्यू कम बता दी होगी या रेट कम बता दिए होगे, तो फिर उसका डेबिट नोट जाएगा। डेबिट नोट सप्लीमेंट्री इनवॉइस है और डेबिट नोट वो रिटर्न में बताना पड़ेगा, और डेबिट नोट का टाइम लिमिट नहीं है। डेबिट नोट मैं कभी भी इशू कर सकता हूं, 2 साल बाद, 3 साल बाद। क्यों? क्योंकि डेबिट नोट से गवर्नमेंट को रेवेन्यू मिलता है। ओके, क्यों? क्योंकि मैं कुछ एक्स्ट्रा वैल्यू लगा रहा हूं तो गवर्नमेंट का जीएसटी बढ़ेगा, इसलिए गवर्नमेंट ने डेबिट नोट को टाइम लिमिट नहीं रखा है, लेकिन क्रेडिट नोट को टाइम लिमिट रखा है, क्योंकि क्रेडिट नोट में गवर्नमेंट को एडजस्टमेंट करनी पड़ती है, आपका टैक्स कम करना पड़ता है, इसलिए क्रेडिट नोट अगर सप्लायर इशू कर रहा होगा तो अगले साल के सितंबर एंड, सुनना, अगले साल के सितंबर है या date of filing annual return whichever is earlier. चलिए, तो ये देखा हमने, okay, debit note, credit note. अब कुछ स्पेशल केसेस में टैक्स इनवॉइस कैसे होने चाहिए। ओके, बैंकिंग इंश्योरेंस कंपनी होगी तो बैंकिंग इंश्योरेंस कंपनी एनबीएफसी होगा तो आपने इनवॉइस में सीरियल नंबर नहीं भी लिखा तो चलेगा बैंकिंग कंपनी के केस में, और एड्रेस नहीं भी लिखा तो भी चलेगा। बाकी सारी डिटेल्स आपको देनी पड़ेगी। और डॉक्यूमेंट में भी इश्यूड और मेड अवेलेबल फिजिकली और इलेक्ट्रॉनिकली। ओके, फिजिकली और इलेक्ट्रॉनिकली, ये वाला पॉइंट एमसीक्यू के लिए पढ़ के जाना। अगर बैंकिंग और एनबीएफसी होगा तो वो केस में a said supplier may issue consolidated tax invoice or any other document in lieu thereof by whatever the name called. Okay, for supply of service made during the month at the end of the month. समझ लो बैंकिंग सर्विस होगी तो बैंकिंग सर्विस में जो मैं बैंक चार्जेस लगाता हूं, तो आज मैंने बैंक चार्जेस लगाए, कल लगाए, परसों लगाए, ओके, अलग अलग डीडी के बैंक चार्जेस लगाए, चेक के बैंक चार्जेस लगाए, तो इसका एक एक इनवॉइस ना देते हुए उस कस्टमर को मंथ एंड में पूरा एक साथ इनवॉइस दिया तो भी चलेगा। एमसीक्यू के लिए इंपॉर्टेंट है। मंथ एंड में आपने पूरा इनवॉइस दिया तो भी चलेगा, एक एक इनवॉइस ना देते हुए। बैंक को ये स्पेशल बेनिफिट है। पैसेंजर ट्रांसपोर्ट सर्विस होगी तो आपका टिकट ही इनवॉइस माना जाएगा और उस टिकट में सीरियल नंबर और एड्रेस नहीं भी लिखा तो भी चलेगा। सिनेमेटोग्राफिक फिल्म होगी तो आपका टिकट ही इनवॉइस माना जाएगा। ओके, चलिए, और रूल 55 चालान इंपॉर्टेंट। ओके, कौन सी ऐसी केसेस है जहां रूल 55 चालान बनती है? एक तो आपने लिक्विड गैस सप्लाई किया तो रूल 55 चालान बनेगी, जॉब वर्क के केस में चालान बनेगी रूल 55 की, और transportation of goods for reason than other than supply. आपको याद है जहां सप्लाई नहीं है पर गुड्स मूव हो रहा है, मेरी ब्रांच को जा रहा है, मेरी ब्रांच को जा रहा है तो रूल 55 चालान बनेगी, और such other cases as notified by the government. तो इस तरह से ओके, यहाँ पे अलग-अलग केस में आपकी रूल 55 चालान बनेगी। तो चलिए दोस्तों, इस तरह से हमने यहाँ पे ये डिस्कशन देखा।
तो हमारा चैप्टर एंड होता है और हमारा कौन सा चैप्टर एंड होता है? इनवॉइस। यस और नो? अच्छे से समझा आपको? बोलिए फटाफट फटाफट बोलिए, अच्छे से समझा? अभी भी कुछ स्टूडेंट ने अटेंडेंस नहीं लगाया है। सब सब रिस्पॉन्स करो। चलो।